हम लोगों ने लास्ट क्लास में ये role of conjugation E two elimination के बारे में पूरा देख लिया था, है ना? ई टू एलिमिनेशन देख लो आप लोग। ई टू एलिमिनेशन में किसी को भी डाउट है ई टू एलिमिनेशन क्या होता है, है ना? Alpha beta elimination strong base की प्रेजेंस में ही ई टू एलिमिनेशन होता है। क्या मैंने ये वाली बात लिखा है आपको? स्ट्रॉन्ग बेस एंड हीट, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बेस के प्रेजेंस में ही होता है। एलिमिनेशन इन जनरल, यहाँ पर एलिमिनेशन इन जनरल के बारे में, एलिमिनेशन इन जनरल के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ, एलिमिनेशन के बाद क्या बनता है, जल्दी जल्दी बताना भाई, एलिमिनेशन के बाद क्या बनता है? अल्कीन।
Yes sir.
एलिमिनेशन के बाद अल्कीन बनाते हैं, तो जनरल एलिमिनेशन का जो ऑर्डर है, जनरल ऑर्डर एलिमिनेशन का वो रहता है three degree, two degree, one degree. हमेशा थ्री डिग्री में बहुत फास्ट हो जाता है एलिमिनेशन। क्यों? क्योंकि थ्री डिग्री के बाद जब अल्कीन बनेगा वो काफी स्टेबल बनेगा, है ना। तो एलिमिनेशन का अगर कोई जनरल ऑर्डर पूछे, कोई भी टाइप का एलिमिनेशन, तो थ्री डिग्री सबसे जल्दी एलिमिनेट होने का चांस रखता है, फिर टू डिग्री और फिर वन डिग्री। वाई? बिकॉज जो अल्कीन बनेगी वो काफी स्टेबल बनेगी। चलो जी, नाउ आई एम स्टार्टिंग. आगे हमारे पास है ई वन एलिमिनेशन का कहानी। <clears throat> आ जाओ जी, शुरू करें। E one elimination, E one elimination, बहुत ध्यान से देखना। Excuse me, E one elimination, okay. किसी को कोई भी डाउट हो किसी भी समय तो पूछ सकता है। ई वन एलिमिनेशन कहाँ पे होता है? इसमें भी तुम्हारे पास वीक न्यूक्लियोफाइल के प्रेजेंस में होता है एंड हीट, ये जरूरी है। क्या ये बात समझ में? वीक न्यूक्लियोफाइल के प्रेजेंस में होगा एंड हीट, ये तो एलिमिनेशन है तो हीट तो जरूरी है ये हर एक केस में, ठीक। चलो जी, यहाँ पर क्या होगा? It is a two step reaction, it is a two step reaction, ठीक है। फॉर्मेशन इज अल्कीन, ठीक है। आ जाओ जी, एक एग्जांपल लेते हैं, इसको बोलेंगे एसिडिक डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। इसका एक एग्जांपल अगर हम पढ़ेंगे तो बहुत ही अच्छा एसिडिक डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, ये ई वन एलिमिनेशन में आएगा।
आज देखना एसिडिक डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल में कैसे करेंगे। Let's say मेरे पास जो ओवरऑल जनरल एक रिएक्शन है, जनरल रिएक्शन, वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये आपके पास हो गया C H three, C H O H and C H three. बहुत सिंपल लिया है, H two S O four लिया है एंड मैंने हीट लिया है। एच प्लस हीट भी ले सकते हैं और फाइनल प्रोडक्ट बनेगा C H three C H double bond C H two. पहले यहाँ तक देख लो, जनरल रिएक्शन में किसी को डाउट है, this is a elimination reaction, यहाँ पर किसी को भी डाउट है बताओ जी, बोलो बोलो बोलो। एलिमिनेशन रिएक्शन ये वाली बात समझ में आई, कैसे एलिमिनेशन हुआ? यहाँ पर माइनस एच टू ओ हुआ, हाइड्रोजन एंड ओ एच, दो चीजें हटा होगा तभी ये चीज बना होगा। इसका मैकेनिज्म देखते हैं और समझते हैं। ये आता है बोर्ड में भी और ये आता है नीट में भी, बोर्ड में भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये मैकेनिज्म ही, सीधे क्वेश्चन है एनसीईआरटी का बैक एक्सरसाइज का कि बताओ कि इसका डिहाइड्रेशन करेंगे कैसे होगा। ठीक है, मैकेनिज्म क्या होगा? Step one, step one, protonation of, protonation of alcohol, protonation of alcohol, protonation of alcohol का मतलब क्या होगा? Addition of H plus, addition of H plus to O H. O H में जब तुम्हारा एच प्लस आके ऐड होगा तो उसको प्रोटोनेशन बोलेंगे, एच प्लस के एडिशन को प्रोटोनेशन बोलते हैं। यहाँ पर अगर एच प्लस कभी आता है तो वो कहाँ से आएगा? पहली चीज तो ये कि H two S O four जो है आपका वो डिसोसिएट करेगा H plus plus H S O four minus में। ये आपका एच प्लस आया और ये एच प्लस किस पे जाएगा? C H three, C H O H, C H three. H plus यहाँ पर जो है वो इसके लोन पेयर पे अटैक करेगा। कौन से लोन पेयर? ऑक्सीजन के लोन पेयर पे, ऑक्सीजन के लोन पेयर पे अटैक करेगा। जैसे ही ऑक्सीजन के लोन पेयर पे अटैक करेगा ये आपका प्रोटोनेशन वाला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा C H O H two पे positive and C H three. क्या ये बात समझ में आई? किसी को भी डाउट है इसमें? क्या प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल वाली बात समझ में आई कि नहीं आई?
Yes sir.
ठीक है, स्टेप टू में अब ये बताओ, आपको मैंने एक बार लीविंग ग्रुप के बारे में पढ़ाया था। लीविंग ग्रुप ओ एच माइनस कैसा होगा? बहुत खराब। हमने पढ़ा था जो वीक बेस होते हैं, वीक बेस वो अच्छे लीविंग ग्रुप होते हैं। O H minus is a strong base. पहचानने का तरीका क्या था? नेगेटिव चार्ज है ना। एच टू ओ एक वीक बेस है, प्लस एक स्टेबल स्पीशी निकलने के बाद this will leave automatically. Step two is formation of carbocation. Step two is formation of carbocation. और इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है फॉर्मेशन ऑफ carbocation में? की पॉइंट, Carbocation formed can rearrange. ये इसकी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा खतरनाक प्रॉपर्टी है। क्यों? क्योंकि हम जो आंसर सोच रहे हैं एग्जैक्टली वैसा आंसर आता नहीं फिर। Carbocation फॉर्म्ड can rearrange, जैसा आप सोच रहे हो ना वैसा शायद नहीं होगा। ये rearrangement की क्या कंडीशंस है, ठीक है, conditions of rearrangement, conditions of carbocation rearrangement. बहुत ध्यान से सुनना सारे लोग, यहाँ पर rearrangement मैं पूरा पढ़ाने जा रहा हूँ जो हमारे कोर्स के हिसाब से रेलेवेंट है। कंडीशंस ऑफ carbocation rearrangement, सबसे पहली चीज rearrangement क्या, rearrangement happens only when, happens only when stability is increasing, stability is increasing, ठीक है। Second, one step at a time, एक बार में एक स्टेप होता है, एक बार में एक जंप होता है, थोड़ा सा। आज कुछ एग्जाम्पल करते हैं। एग्जाम्पल वन, आज इधर देखना, सारे लोग देखना, ये वाला जो carbocation है यहाँ पर, ये carbocation है। इस carbocation के लिए अगर आप बात करोगे तो आपको दिख रहा है कि इसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन है। डब्बा लगा के देखो जल्दी, कौन बता रहा है इसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन है बेटा, थोड़ा सा वोकल होके जल्दी बताओ, इसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन, कौन बता रहा है?
सर दो।
दो। कैसे डब्बे से डायरेक्टली अटैच कितने, दो अल्फा हाइड्रोजन हो गए यहाँ पे। अगर ये तुम्हारे पास ऐसे है, मैं इसको और अच्छे से बना दे रहा हूँ ताकि सबको दिखाई दे, C H two, C H two पे पॉजिटिव, यहाँ पे दो अल्फा हाइड्रोजन है, और अगर ये, अगर ये carbocation एक स्टेप जंप कर जाए, एक स्टेप, बस एक स्टेप, वो कहीं पर भी कर सकता है, वो इधर भी जंप कर सकता है, इधर भी जंप कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं है इसलिए नहीं करा रहा, यहाँ पर है चांस तो इधर जंप करा रहा हूँ, क्योंकि ये एक स्टेप कहीं पर भी जंप कर सकता है, इधर कार्बन नहीं था तो इधर नहीं करा रहा हूँ, इधर की तरफ अगर जंप कराऊँगा तो क्या होगा, अगर मैंने जंप कराया, अगर मैंने जंप कराया तो what will happen is कि यहाँ से जो हाइड्रोजन है, because carbon की चार ही वैलेंसी होने वाली है, कार्बन की चार ही वैलेंसी होगी, तो हम इस तरीके से करते हैं कि यहाँ से कुछ हटा के इधर लगाएँगे, तभी तो पॉजिटिव इधर शिफ्ट होगा। क्या ये बात समझ में आ रही? अगर आप पॉजिटिव को इधर शिफ्ट करोगे तो आपको यहाँ से कुछ हटाना पड़ेगा। वो क्या है वो चीज देखने जा रहे हैं। आपके पास यहाँ पर चार वैलेंसी है कार्बन की, आप पॉजिटिव ऐसे नहीं लगा सकते, ये चीज नहीं होती। कार्बन चार ही बॉन्ड बनाएगा, तो अगर पॉजिटिव यहाँ पे आएगा तो कुछ शिफ्ट होगा। तो एक बार देखना आप, यहाँ पर अगर H लगा हुआ है, ये H अपने इलेक्ट्रॉन लेके H अपने इलेक्ट्रॉन लेके, अगर H अपने इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो इस पे कैसा चार्ज आएगा? H पे माइनस आएगा, कार्बन पे प्लस आएगा और अब ये इसके पास चला जाएगा। ये आपके पास शिफ्टिंग हुआ, इसको बोलते हैं हाइड्राइड शिफ्ट। वापस से सुनना सारे लोग, हाइड्राइड शिफ्ट का मतलब क्या होता है? एक H minus shifting हो रहा है, हाइड्राइड शिफ्ट। कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, C H C H three पे पॉजिटिव। अब इसके पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है? सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है। वापस से सुनना, यहाँ पर one step at a time, one step at a time, one step at a time, ठीक है। एक बार में एक स्टेप होगा। जैसे ही आपने किया यहाँ पर एक बार में, तो यहाँ पर हटाने के लिए, इसको लगाने के लिए मैंने H minus को यहाँ से हटाया और इस पे जोड़ दिया। जैसे ही H minus को यहाँ से हटाया और इस पे जोड़ दिया, ये यहाँ पे आ गया, पॉजिटिव इधर आ गया। इसको बोलेंगे हाइड्राइड शिफ्ट। क्या किसी को भी डाउट है? एग्जाम्पल नंबर वन, क्या किसी को भी डाउट है? इसको बोलेंगे एक हाइड्राइड शिफ्ट। क्या हाइड्राइड शिफ्ट समझ में आया कि नहीं आया?
No sir.
Yes sir.
No sir, नहीं आया, फिर से बताऊं?
सर नहीं आ गया सर। मैं कहता हूँ down.
अच्छा, Okay okay. Next देखना आपके पास क्या, यहीं पे एक और एग्जाम्पल देखना सारे लोग। ये आपके पास पॉजिटिव है, एक बार में एक शिफ्टिंग होगा, एक बार में एक। आपने देखना यहाँ पर कितने अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ पे अगर देखोगे एक अल्फा हाइड्रोजन है, ये तो मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पर एक अल्फा हाइड्रोजन है। अगर आपने प्लस को हल्का सा एक स्टेप खिसका दिया, इस बार कितने अल्फा हाइड्रोजन हो जाएंगे? यहाँ वन अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ पे नाइन अल्फा हाइड्रोजन। आपको दिख रहा है काफी स्टेबल हो जाएगा। क्या शिफ्ट हुआ? यहाँ पे हाइड्रोजन निकल के इस तरफ आ गया, इसको बोलेंगे हाइड्राइड शिफ्ट। क्या हाइड्राइड शिफ्ट वाली बात समझ में आई?
Yes sir.
ठीक है, Next देखना आप, इसके बाद एक और, सेकंड के बाद थर्ड एक और एग्जांपल देखना।
Yes sir.
कौन बताएगा क्या यहाँ शिफ्टिंग होगा?
नहीं sir, already most stable condition है।
Are you sure?
नहीं सर, साइड में हो जाएगा।
Raju ji.
Sir third fourth में होगा, फिफ्थ में नहीं होगा।
थर्ड में इधर देखना अनिका, यहाँ पर कितने अल्फा हाइड्रोजन इसके? दो, दो चार। अगर वो एक स्टेप इधर जा,
ठीक है, दिख गया दिख गया दिख गया।
ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, एक स्टेप इधर जाएगा। सिमरन कोई डाउट तो नहीं बच्चे?
No sir.
ठीक है फाइव अल्फ़ा हाइड्रोजन इसमें भी क्या बोलेंगे हम? हाइड्राइड शिफ्ट बोलेंगे। हाइड्राइड शिफ्ट अब ये देखना हर जगह चलेगा, जहाँ पर भी carbocation हम पूरा पढ़ रहे हैं तो इसमें कोई वो नहीं कि मतलब ये सर कहाँ होगा। जहाँ पर भी carbocation बनेगा, वहाँ पर ये चीज़ें हो सकती है। ठीक है, क्या किसी को डाउट है इसमें हाइड्राइड शिफ्ट नेक्स्ट वाले में भी अगर आप जाओगे तो वापस से क्या हो सकता है? हाइड्राइड शिफ्ट हो सकता है। यहाँ पे नहीं होगा। किसी को भी डाउट है इसमें? क्या हाइड्राइड शिफ्ट के केसेस में डाउट है? नेक्स्ट चले आगे। किसी को डाउट है इसमें हाइड्राइड शिफ्ट वाली बात? एक one step at a time बताया था ना मैंने आपको, एक स्पेशल एग्जांपल आप लोगों के लिए। ठीक है चांसेस बहुत रेयर है ऐसी चीज़ों की आने की बट सिर्फ़ एक स्पेशल एग्जांपल सीखने भर के लिए। देखना आप लोग। ये तो सबको दिख रहा होगा। ये देखा? I don't think कि इसमें किसी को डाउट होगा।
No sir.
इसमें ये जो आप देख रहे हो एक्सक्यूज मी चलो जी, इसमें जो आप देख रहे हो यहाँ पर, ये क्या हुआ अभी? इसको समझ लेते हैं। One step at a time is कि पहले बार में आपने यहाँ किया एक सेकंड एक सेकंड।
हाँ जी, हाँ जी, हम क्या कर रहे थे, हम यहाँ पे जो देख रहे थे, अरे यार ये क्या हो रहा है, एक सेकंड, अरे यार एक सेकंड, एक सेकंड, मेरी पेंसिल गायब हो गई कहीं पे। हाँ जी, आ जाओ, आ जाओ, देखना देखना, ये बस एक स्पेशल एग्जांपल है, इसके बाद आगे बढ़ रहे हैं। इस एग्जांपल में क्या था, ये वाला carbocation यहाँ शिफ्ट किया, जब ये carbocation शिफ्ट किया तो ऑब्वियसली थ्री डिग्री वाला ज्यादा स्टेबल है। अब जैसे ही ये carbocation यहाँ क्यों शिफ्ट कर रहा है, क्योंकि अगले स्टेप में ऑक्सीजन अपने लोन पेयर डोनेट कर सकता है और रेजोनेंस, इसको रेजोनेंस या फिर हम मीजोमेरिक इफेक्ट बोलते हैं। Mesomeric is same as resonance. Resonance तब बोला जाता है जब कार्बन के बीच में हो रहा होता है, अगर कोई और अदर कोई एटम अगर डोनेट कर रहा होता है तो हम उसे मीजोमेरिक बोल देते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? होता रेजोनेंस ही है। आपने delocalisation of pi electron cloud, तो carbocation को ये अपने लोन पेयर दे सकता है, इसलिए और ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। हमने ये देखा था आर एच आई हमारा स्टेबिलिटी के लिए मेन फंडा होता है, इस वजह से हम क्या करेंगे, carbocation को थोड़ा और शिफ्ट करा देंगे। क्या ये वाली बात समझ में आई? क्या स्पेशल एग्जाम्पल क्लियर है कि नहीं क्लियर है? जो मैं अभी देख रहा हूँ, these are the most asked cases जो भी मैंने आज तक देखे हैं। एक और आपके पास ले लो, आप लोग खुद बताना, ये तो बहुत इजीली आपको समझ में आ जाएगा।
आप बताओ क्या होगा? होगा नहीं होगा शिफ्ट? होगा नहीं होगा?
नहीं होगा।
क्यों आ जाओ हमारा थ्री डिग्री का वो
सर होगा। सर रेजोनेंस स्टेबल होता है ना हाइपर कॉन्जुगेशन से।
हाइपर कॉन्जुगेशन से भी ज्यादा अच्छा। ये पहले बताओ, आ, आप लोग का स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या रहता है carbocation का? Three degree benzylic, allylic, two degree, one degree. याद है कि नहीं याद है सबको ये?
Yes sir.
Three degree benzyl. अब ये बताओ कि अगर ये एक इधर शिफ्ट इधर खिसक जाएगा तो ये तो बेंजाइलिक carbocation नहीं हो गया, यहाँ तो रेजोनेंस होने लगेगा। आई बात समझ में?
Yes sir.
चलो जी आगे देखो, ये आपके पास सारे carbocation के केसेस हो गए। एक और मिथाइल शिफ्ट, ये हम यहाँ से मिथाइल शिफ्ट के चार पांच केस देख रहे हैं, आ जाओ देखना। मिथाइल शिफ्ट का क्या रहेगा, आपके पास ये है C H three, C H three, C H three, C H, C H three पे पॉजिटिव। वापस से वही चीज है, one step at a time. अगर एक स्टेप भी इसको carbocation को इधर शिफ्ट करना है तो ये एक स्टेप शिफ्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एक वैलेंसी खाली करनी पड़ेगी। तो ये जो सी एच थ्री होता है ये उठ के पूरा सी एच थ्री क्या सी एच थ्री माइनस, क्योंकि जब सी एच थ्री माइनस निकलेगा तो यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव आएगा। ये सी एच थ्री माइनस निकला और ये इधर आ जाता है, पॉजिटिव इधर शिफ्ट हो जाता है। This is methyl shift. और ये तभी होता है जब बोलो सर मुझे कैसे पता चलेगा सर मुझे मिथाइल शिफ्ट कराना है कि नहीं कराना है, आपको समझ में आ जाएगा। आपको ऐसे ही केसेस दिखाई देने को मिलेंगे, आपको मोस्ट प्रॉब्ली यही मिलेंगे। आज एक ये मिथाइल शिफ्ट का एग्जाम्पल ये हो गया, एक मिथाइल शिफ्ट का एग्जाम्पल ऐसा वाला हो गया। देखा आपको, यहां पर मिथाइल के अलावा कुछ है ही नहीं ऑप्शन में शिफ्ट करने का। अगर हाइड्रोजन होता तो हाइड्रोजन शिफ्ट कराएंगे क्योंकि छोटा एटम है, जल्दी इधर शिफ्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद अगर ऑप्शन नहीं तो मिथाइल शिफ्ट की बात करेंगे, क्योंकि यहां पर मुझे वापस से दिख रहा है कि मैं अगर इधर शिफ्ट कराऊंगा तो अच्छा है, बट चार वैलेंसी ऑलरेडी हो चुकी है, तो फिर से आपके पास क्या होगा, कुछ इस तरीके से जाएगा। क्या हुआ होगा यहाँ पर, यहाँ पर ये डंडा पूरा बाहर निकला होगा, that is C H three minus पूरा बाहर आया, यहाँ पे पॉजिटिव आया, ये सी एच थ्री माइनस उठ के इधर आ गया, methyl shift, one step at a time, एक बार में एक स्टेप करना है आपने। क्या ये वाली बात समझ में आई? क्या मिथाइल शिफ्ट क्लियर है कि नहीं क्लियर है आपको?
क्या मिथाइल?
सर मुझे एक डाउट है।
Yes sir.
हाँ जी बोलो।
सर हम जो one step at a time कह रहे हैं उसका मतलब ये है कि बस एक ही बार शिफ्ट होगा या एक बार में एक बार फिर दोबारा भी कर सकते हैं?
हम्म, एक बार में एक बार फिर दोबारा भी कर सकता है। ये देखो मैंने यही तो यहाँ पे समझाया। देखो एक बार में देखो यहाँ पर अभी देखा यहाँ ज्यादा स्टेबल है, आपने एक एक स्टेप कर दिया, ठीक है, ये बना दिया, गुड। फिर आपको दिख रहा है कि यहाँ पर तो अगले वाले में और ज्यादा स्टेबल है, फिर से आपने एक बार कर दिया। और देखना हर एक स्टेप में जो स्टेबिलिटी वो इंक्रीज करती जा रही है। यहाँ पर तीन अल्फा हाइड्रोजन से आप तीन अल्फा हाइड्रोजन से आप कितने पे चले गए, सेवन अल्फा हाइड्रोजन पे चले गए। और यहाँ पे सेवन अल्फा हाइड्रोजन से आप डायरेक्टली कितने पे, एक अल्फा हाइड्रोजन प्लस रेजोनेंस में चले गए। आई बात समझ में?
सर तब तक करते हैं शिफ्ट जब तक वो मैक्सिमम स्टेबिलिटी पे नहीं पहुँच जाता।
बिल्कुल बिल्कुल। और वो हर बार तभी करोगे जब वो स्टेबिलिटी इंक्रीज हो रही होगी, अगर बराबर भी हो तो भी नहीं करते, इंक्रीज होना जरूरी।
Yes sir.
ठीक है, ये बहुत, ये तो बहुत ही स्पेशल केस है बच्चा ना, ऐसे रेयर ही क्वेश्चन आते हैं, नीट में नहीं आते ये सारे क्वेश्चन। ठीक है, हम बस मिथाइल शिफ्ट वाली चीज करेंगे, that is maximum. क्या मिथाइल शिफ्ट सबको क्लियर है कि नहीं क्लियर है? कोई ऐसा जिसको मिथाइल शिफ्ट में डाउट हो?
Yes sir.
ये जो आपको केसेस दिख रहे हैं बिल्कुल बस यही वाले केस है, ऐसे ही देखना, आपको मिथाइल दिख रहा है, बगल में आपका शिफ्ट हो जाएगा, carbocation भी स्टेबल, सी एच थ्री इधर मिथाइल शिफ्ट। चलो बताओ इस वाले का आंसर क्या होगा, टेंथ वाले का बताओ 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 बताओ। क्या यही किया आपने?
यस।
अच्छा ये बताना, क्या अगर मैं ये कर दूँ तो ये गलत है?
होना तो नहीं चाहिए।
बच्चे इसमें और इसमें कोई फर्क ही नहीं है, पता ही नहीं चलेगा, है ना?
Yes sir.
आप देखो करके इसमें और इसमें कोई फर्क ही नहीं, आपको कैसे पता है? पता ही नहीं चलेगा। फाइव मेंबर रिंग है, फाइव मेंबर रिंग है, मिथाइल के नीचे प्लस है, पता ही नहीं चलेगा, सेम ही चीज है। ठीक है, चलो जी, मिथाइल शिफ्ट में किसी को डाउट है? मिथाइल शिफ्ट में किसी को डाउट? हाँ जी, सुन रहे सारे लोग, मिथाइल शिफ्ट में किसी को भी डाउट है?
No sir.
चलो जी, एक मेरी तरफ से एक और special case that is for phenyl shift, फिर ring expansion पे चलते हैं।
Phenyl shift, phenyl shift में तो यही एक ऑप्शन जो मैं आपको दिखा रहा हूँ आने का चांस को बोलेंगे phenyl shift. Not going into great detail, पर ये वाला होगा। क्या किसी को डाउट है इसमें? बताओ जी, किसी को भी डाउट है इसमें? हाँ जी, एक और केस कर ले इसमें, स्पेशल केस।
Yes sir.
अगर आपके पास सारे के सारे ऐसे आगे सर एच भी है, सी एच थ्री भी है, फिनाइल भी है और C H C H three, अब क्या करें? कुछ नहीं, हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा। क्यों हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा? अब देखो आपको स्टेबल carbocation बनाना है यार, ये वाला carbocation काफी स्टेबल नहीं होगा। आ रही बात समझ में? क्या किसी को डाउट है इसमें? ये स्पेशल केस वाली बात किसी को भी डाउट है यहाँ तक? हाँ जी, यस और नो, जल्दी बताओ।
No sir.
पक्का सबको समझ में आ रहा है? सार्थक, अमृता,
ये।
Yes sir.
चलो जी आ जाओ आगे देखते हैं। ये सारे के सारे केस थे। अगला जो हमारे पास है that is for ring expansion. Ring expansion, चलो जी ring expansion की बात करें। पहले ring expansion के केसेस क्या है, ठीक है। आपका ring expansion कब होता है और क्या क्या केसेस हैं। आ जाओ इस वाले केस को समझना आप। ये मेरे पास फोर मेंबर रिंग है एक, पर यहाँ पे पॉजिटिव है। There are two cases, case one, case two. Two cases कौन कौन से? केस वन क्या हो सकता है कि जो हम अभी तक पढ़ रहे हैं कि भाई ये ऐसे रीअरेंज हो जाए, that is hydride shift. Hydride shift की अगर हम बात करें तो ऐसे हो जाए।
नेक्स्ट हमारे पास क्या है, मान लो ये ring expansion कर जाए, कैसे होता है वो अभी देखते हैं। अगला केस क्या है, ring expansion हो जाए। दोनों का काम हो सकता है, what is better for the ring. एक चीज देखना सारे लोग, यहाँ पर जो कार्बन है वो sp3 hybridized है। चलो इसको ना छोड़ो, इस कार्बन को देख लोगे तो भी sp3 hybridized है। sp3 hybrid carbon का बॉन्ड एंगल कितना होता है, कौन बताएगा जल्दी से? sp3 hybridized carbon का बॉन्ड एंगल कितना होगा?
वन ट्वेंटी
अरे 109 बेटा, ठीक है, 109 डिग्री 28 मिनट, ठीक है।
अच्छा यस सर।
अब 109 डिग्री एंगल होना चाहिए, जब ये स्क्वायर बना है तो अभी इसके अंदर कितना एंगल है, 90 डिग्री। आपने क्या किया हुआ है, आपने इसको दबा दिया है, और अगर आप इसको दबाओगे तो what will happen is कि इसके अंदर स्ट्रेन आएगा। क्या ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? ये रहा नहीं ना, आपके पास ये जो आप देख रहे हो ये स्ट्रेन आएगा। आपने ऐसे बॉन्ड को दबा दिया तो इसमें एंगुलर स्ट्रेन होगा। आपने जबरदस्ती बॉन्ड को दबा रखा है, बॉन्ड होना कितना चाहिए था, बॉन्ड ऐसे फैल के होना चाहिए था, आपने उसको दबा के 90 डिग्री पे कर दिया। एंगुलर स्ट्रेन प्रेजेंट है इसमें, not good. ये पूरी की पूरी रिंग में स्ट्रेन है, किसी एक जगह नहीं, पूरी की पूरी रिंग में स्ट्रेन है। क्या ये बात समझ में आ रही है कि पूरी की पूरी रिंग में ही स्ट्रेन है? स्ट्रेन कैसे कैलकुलेट करना है या स्ट्रेन कैसे देखना है वो चीज समझते हैं। एक एग्जांपल समझो आप, फोर मेंबर्ड रिंग में आपके पास स्ट्रेन निकालना है, स्ट्रेन देखना कैसे होगा? आपके पास एंगल कितना होना चाहिए था, 109 डिग्री 28 मिनट, अभी एंगल कितना 90 डिग्री, कितने बॉन्ड के बीच में डिवाइडेड है, टू बॉन्ड के बीच के डिवाइडेड है। ऐसे स्ट्रेन निकालते हैं। आई बात समझ में कैसे देखना है यहाँ पर, ये वाला देखो मैंने इस तरीके से बात किया। What is strain? Strain is like this, ये आपके पास है, ये आपके पास एंगल है और इस एंगल को आपने दबा रखा है, तो ये स्ट्रेन की बात हो रही है। क्या ये बात समझ में आ रहा है कि नहीं? स्ट्रेन समझ में तो आ रहा है ना मैं क्या कह रहा हूँ। एंड स्ट्रेन सिर्फ दबाने से नहीं होता बच्चे, आपके हाथों को ले ले, let's say आप कोई ले ले, आपके पैरों को कोई जबरदस्ती दबाए और आपके पैरों को जबरदस्ती कोई बहुत ज्यादा फैला दे, दोनों ही केस में आपको स्ट्रेन लगेगा। ठीक है, आपके लिए नॉर्मल कंडीशन, नेचुरल कंडीशन की थोड़ा सा आपका शोल्डर विथ अपार्ट है, वो बेस्ट कंडीशन है आपके लेग्स के। क्या ये बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो स्ट्रेन दबाओ, स्ट्रेन फैलाओ, दोनों ही केस में होता है। तो जैसे ही दोनों केस में होता है ये स्ट्रेन निकालने का तरीका, अगर आप फाइव मेंबर रिंग में स्ट्रेन निकालने की बात करो, आपको देख के ही पता चल जाएगा 109 डिग्री 28 मिनट माइनस 108, 108 डिग्री होता है, इसमें स्ट्रेन काफी कम है, इसमें स्ट्रेन काफी कम है, ऊपर वाले से तो काफी कम है, because angle होना कितना चाहिए था, 109 डिग्री होना चाहिए था, है कितना 108 डिग्री है, आपका स्ट्रेन कम है।
आपका स्ट्रेन कम, जितना नेचुरल से नजदीक होगा या पास होगा उतना कम स्ट्रेन होगा। एक मजेदार बात आती है सिक्स मेंबर्ड रिंग के लिए, अगर मैं स्ट्रेन की बात करूं, six membered ring 109 degree 28 minute minus 120 degree by two, इस हिसाब से निकाला जाए तो सिक्स मेंबर्ड रिंग में तो स्ट्रेन है, बट ऐसा नहीं होता, ठीक है। सिक्स मेंबर्ड रिंग के लिए this exist in non planar structure, this exists in non-planar structure and all bond angles, all bond angles are 109 degree 28 minute. क्या ये बात समझ में आ रही है? ये रिंग कुछ इस तरीके से एग्जिस्ट करती है, आपने सुना होगा, मैंने लास्ट ईयर भी आपको पढ़ा होगा, ये चेयर फॉर्म है इसका, चेयर फॉर्म, बोट फॉर्म, याद है आपको? तो ये रिंग कुछ इस तरीके से रहती है और सिंस सारे के सारे बॉन्ड एंगल आपके पास, सारे के सारे बॉन्ड एंगल 109 डिग्री के होते हैं, ये तो बेस्ट है, 109 होना चाहिए, 109 है, there is no strain. Stability की बात करते हैं, स्टेबिलिटी ऑफ रिंग, याद रखना ये चीज, स्टेबिलिटी ऑफ रिंग, सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सी रिंग होती है? सिक्स मेंबर, फिर कौन सी होगी? फाइव मेंबर, फिर कौन सी होगी? फोर मेंबर। क्या ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? किसी को भी डाउट है इसमें six membered, four membered, five membered वाली बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? सिक्स मेंबर्ड सबसे ज्यादा, फिर फाइव एंड फिर फोर। ओके, यस और no?
Yes sir.
Six Five four, ठीक है।
Yes sir.
नेक्स्ट आपके पास अगर देखोगे six membered, five membered, four membered के बाद अगर मैं आपसे बोलूं बेटा मेरे पास एक सेवन मेंबर्ड रिंग है और मेरे पास एक सिक्स मेंबर्ड रिंग है, इन दोनों में भी कौन ज्यादा स्टेबल होगी? सिक्स मेंबर्ड ही ज्यादा स्टेबल होगी। एक hint, all biomolecules are, all biomolecules, कैसे बायोमोलिक्यूल्स में कौन कौन से नंबर की रिंग होती है? सिक्स और फाइव मेंबर्ड, यही होती है कि नहीं होती है?
Yes sir.
है ना? ये तो आप सीधे आ सकते हो कि भाई सिक्स मेंबर्ड या फाइव मेंबर्ड ही दिखाई देती है हर जगह, इसका मतलब सिक्स और फाइव काफी ज्यादा स्टेबल होती होगी। पहले बताओ क्या स्ट्रेन वाली बात समझ में आई? ठीक है, होता क्या है ring expansion से, ring expansion से रिलीफ होता है, रिलीफ तो यार रिलीफ में एल आई ई एफ होगा ना, ठीक है, रिलीफ इन एंगुलर स्ट्रेन, और रिलीफ इन एंगुलर स्ट्रेन से क्या होगा, ओवरऑल हर एक कार्बन की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, सबका फायदा होगा। यहाँ पर फायदा तो हो रहा है पर एक कार्बन का हो रहा है, not wrong but better approach क्या है, ये वाला।
पर बात आती है सर ring expansion कैसे होगा, मुझे कैसे पता चलेगा? बच्चे ring expansion में मेरा दिमाग कैसे काम करता है मैं आपको समझाता हूँ। इसकी पहली कंडीशन क्या है कि carbocation बाहर बनना चाहिए रिंग के, carbocation बाहर होना चाहिए रिंग के, तभी ये वाला केस बनने का पूरा पूरा चांस रहता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? बाहर रहने का क्या फायदा है? तब ना ये सूडोपोडिया की तरह इसको इनगल्फ कर लेता है। अभी मैं दिखाऊंगा कैसे करता है, पर ये वाली बात समझ में आ रही है, जब तक carbocation बाहर नहीं बनेगा तब तक ring expansion नहीं होगा। बाहर होगा तभी उसको रिंग के अंदर लिया जाएगा, रिंग के अंदर ऑलरेडी है नहीं हो पाएगा। ठीक है, यहां पर समझते हैं कंडीशंस फॉर ring expansion. क्या यहां तक सबको समझ में आ रहा है, हाँ या ना?
Yes sir.
Okay, carbocation formed should be outside the ring, outside the ring.
Yes sir.
क्या ये बात समझ में आ रही है? जो carbocation आपका बनेगा वो आउटसाइड the ring होना चाहिए। एंड सेकंड तो हमारे पास क्या है, कौन सी फोर मेंबर्ड किस में जाती है, फाइव में, एंड फाइव मेंबर्ड किस में जाती है, सिक्स में। हमारे पास यही दो इंपॉर्टेंट केस है। There is also a case for ring contraction जिसमें सात से वो छह में आती है, बट अगेन इतना हमें पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, कहीं है ही नहीं, आएगा ही नहीं। ये भी बहुत ज्यादा ही हम चाह रहे, मतलब ये पता होना चाहिए, ये बेयर नेसेसिटी है, ये मिनिमम से थोड़ा सा ऊपर है, ठीक है, like we are going on a good level कि ये सारा कुछ कवर कर रहे हैं। पर हाँ, इससे ऊपर आपको जाने का ज्यादा वो नहीं है, होना चाहिए, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं घुसना आपको। चलो जी, तो six five member four, four member five में जाएगा, फाइव मेंबर सिक्स में जाएगा। चलो जी, नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल। आपको जो मैंने ऊपर वाला दिखाया मैं उसी को एक्सपेंशन करके दिखा रहा हूँ, सारे लोग देखना, ठीक है। ये आपके पास हो गया। ये जैसे ही आपका ring expansion की बात होगी, what happens is कि अगर इस रिंग को एक्सपैंड करना है तो यहाँ पर जो इसके बगल में ये वाला जो कार्बन है और ये वाला जो कार्बन है, ये मेन गेम खेलेंगे। क्यों? क्योंकि यही कार्बन जब इसको इसके साथ अगर बॉन्ड करेगा तो ये रिंग क्या हो जाएगी, फाइव मेंबर्ड हो जाएगी। दिखाई दी? या तो अगर ये वाला जो कार्बन है ये इसके साथ बॉन्ड कर लेगा तो ये रिंग क्या हो जाएगी, फाइव मेंबर्ड हो जाएगी। तो या तो ये वाला कार्बन या तो ये वाला कार्बन, इन दोनों कार्बन से ही सारा गेम होने वाला है। अब let's say मैं कोई भी एक कार्बन चूज कर लेता हूं, मेरे लिए अभी जो इंपॉर्टेंट कार्बन है वो ये वाला कार्बन है। I am calling it carbon number one. ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है और ये फाइव है। मेरे पास ऐसे पांच कार्बन है, सबका नेमिंग कर दिया है। अब इस वन वाले ने सोचा है कि मैं फाइव वाले के साथ बॉन्ड करूंगा, तो वन वाला सोच रहा है कैसे कर पाऊंगा अगर मेरे पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं होगा तो।
इस पॉजिटिव पार्ट के पास जाने के लिए इसके पास इलेक्ट्रॉन कुछ देने के लिए होना चाहिए ना, तभी तो ये इसके साथ बॉन्ड करेगा। तो what does it do कि ये जो वन नंबर वाला कार्बन है, ये फोर वाले से दोस्ती तोड़ देगा। भाई हट हट, मैं तेरे से अपने इलेक्ट्रॉन वापस ले रहा हूँ। और जैसे ही इलेक्ट्रॉन खींच लेगा तो एग्जैक्टली आपको ऐसे दिखाई देगा। मैं मैं आपको थोड़ा और समझने के पर्सपेक्टिव से करा रहा हूँ, ठीक है। इसका थोड़ा सा तरीका अलग होता है, बट हमारा काम चल जाएगा। ये बात समझ में, इसने बॉन्ड तोड़ दिया, इसने बॉन्ड तोड़ दिया ऐसे करके। जब इसने ऐसे करके बॉन्ड तोड़ दिया, अब ये क्या कर सकता है, अब ये इसके साथ बॉन्ड बना सकता है इस वाले के साथ, और जब ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा कुछ आपको ऐसे दिखाई देगा। यही वाली बात समझ में आई सबको? कुछ इस तरीके से ये आपको दिखाई देगा, ये आपका ऐसे रहा। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको हम अच्छे से वो कर लेंगे, है ना, इसको थोड़ा देखने
पर जो बॉन्ड टूटा है वो वापस नहीं बन सकता।
जो बॉन्ड टूटा है वो वापस से बन सकता है, पर उससे फायदा क्या होगा?
नहीं, जैसे टूट के दो प्लस हो गए, तो फिर उसको क्या पता किसके साथ करना है, तो वो जो टूटा है वही फिर से हो गया।
हाँ चलो जी बिल्कुल। अगर अगर मान लो, देखो मैं वही बता रहा हूँ, ये हमने समझने के लिए किया, अगर इसने जोड़ लिया फिर तो ये वापस से कन्वर्ट हो गया तो, तो कोई फायदा ही नहीं हुआ। तो अगर हम ring expansion की बात करें तो इसके साथ करना चाहिए, एंड ये इस तरीके से ना हो के बच्चे, ये इसका एक्चुअल तरीका है। ये जो बॉन्ड है ये साइमल्टेनियसली क्या हो रहा था, मैंने तो आपके लिए पूरा तोड़ दिया, बट ऐसा नहीं होता, ये बॉन्ड धीमे धीमे इसके साथ वीक होने लगता है और धीमे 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 इसके साथ बनना शुरू हो जाता है। जैसे ये धीमे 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 ऐसे बनना शुरू होता है, ये जो पॉजिटिव है तुरंत खटाक से शिफ्ट करता है और फिर आपके पास ये चीज होती है। आया समझ में? ऐसे धीमे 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 से होता है, एकदम से ये क्या हुआ कि ये एकदम से खींचा और ऐसे, है ना, वो धीमे धीमे यहाँ टूटा, धीमे धीमे यहाँ बना, एक साथ ही हो रहा होता है कुछ ऐसा। क्या ये बात समझ में आई बच्चे?
Yes sir.
ठीक है, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बना दी। क्या किसी को भी डाउट है? क्या समझ में आया कैसे तोड़ा मैंने, कैसे बनाया? क्या आप लोग कुछ क्वेश्चंस ट्राई करोगे इसी से रिलेटेड? जल्दी बताओ,
Yes sir.
Yes sir.
आ जाओ, आप बताओ इसमें।
चलो जी बताओ इन पांचों carbocation के बारे में क्या होने वाला है।
Done sir.
सारे हो गए?
Yes sir.
चलो जी डिस्कस करें।
Yes sir.
Okay, let's start. चलो जी, यहाँ पर जब आपने किया होगा तो या तो एक्सपेंशन इधर से होगा या तो एक्सपेंशन इधर से होगा, दोनों में से कहीं से भी हो सकता है। Let's say मैं इधर से करना शुरू करता हूँ, पॉजिटिव इधर शिफ्ट हो जाएगा, सिक्स मेंबर रिंग पे पॉजिटिव। यही किया आप लोगों ने?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
किसी को भी डाउट है पूछ जरूर लेना बेटा, ठीक है। यहाँ पर अगर ऐसे किया तो इस बार ये वाला बॉन्ड टूटेगा, ये वाला बॉन्ड टूटेगा, इस पे पॉजिटिव आएगा, ये वाला बॉन्ड टूटेगा, इस पे पॉजिटिव आएगा। तो अगर इस पे पॉजिटिव आएगा तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, अगर आप इसे अच्छे से बनाओगे तो ये फाइव मेंबर्ड रिंग ये आएगी। ये आप लोगों ने किया या इसके आगे भी किसी ने किया है?
सर इतना ही किया है।
इस
यहीं तक ही
यस सर इतना ही किया।
अब ये बताओ, क्या मैंने आपको क्या बताया था, carbocation one step at a time होता है कि नहीं होता है?
Yes sir.
है ना, जब बगल में है वो और स्टेबल हो सकता है तो शिफ्ट कर जाएगा ना। क्या ये वाली बात समझ में? ये तो ring expansion हो गया, यहाँ तक बिल्कुल ठीक है, बट आपको दिख रहा है अगले स्टेप में और स्टेबल हो सकता है, फिर से खिसक जाएगा। एक बार में एक ही चीज हुआ, पहले रिंग एक्सपैंड किया फिर अगले स्टेप में खिंच गया। यहाँ पर तो इसका आंसर ये तो आपको ऐसे ही बस फंसाने के लिए दिया था मैंने, ठीक है, कि ये यहाँ पे पॉजिटिव होगा। सिक्स मेंबर रिंग नहीं एक्सपैंड करती। ठीक है, फोर्थ वाले का अगर आप करोगे तो वापस से ये भी मैंने ऐसे ही दिया था क्योंकि carbocation बाहर नहीं है, वो भी एक्सपैंड नहीं करेगा। पहले फर्स्ट फोर में किसी को भी डाउट है मैं दोबारा से एक्सप्लेन करने को तैयार हूँ, आपको जरा सा भी डाउट है आप पूछो।
नहीं सर, आ गया।
यस, एनीवन? चलो जी, फोर फिफ्थ वाले को देखते हैं। फिफ्थ वाले में क्या किया होगा आपने, वापस से या तो यहाँ से एक्सपैंड किया होगा या तो यहाँ से एक्सपैंड किया होगा, कहीं से भी एक्सपैंड करो। जैसे आप एक्सपैंड करोगे तो ये धीमे धीमे इसके साथ बॉन्ड बनाना चालू करेगा। पॉजिटिव चार्ज किधर आएगा, पॉजिटिव चार्ज इधर आएगा, पॉजिटिव चार्ज इधर आएगा। इस बार ये जो रिंग है ये जाएगी फाइव मेंबर्ड पे, ये ये ये, ये। इस बार शिफ्ट नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी थ्री डिग्री बगल पे भी जाएगा तो सेम होगा। ये इसका रीअरेंज प्रोडक्ट है या रिंग एक्सपैंडेड प्रोडक्ट है। एक बार देख लो किसी को डाउट है।
सर ring expansion के लिए सिर्फ एक कंडीशन होती है
क्या चीज? दो हो गए ना कंडीशन,
कि carbocation बाहर होना चाहिए।
बाहर होना चाहिए और फोर वाली फाइव में जाती है, फाइव वाली सिक्स में जाती है।
तो सर ये किसी में भी ring expansion हो सकती है जिसमें भी carbocation बाहर है रिंग के।
हम्म। नहीं बच्चे, और ये नहीं, carbocation बाहर होना चाहिए और वही ring expansion. और आप भी, और भी कुछ बोला आपने?
नहीं, बस यही पूछ रही थी कि यही दो कंडीशन है ना।
बस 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 यही दो कंडीशन। चले जी, कोई दिक्कत यहाँ पे। Conditions of ring expansion, ring expansion हो गया। आज जी हमने काफी सारा carbocation के जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो सब देख लिया। हमारा एसिडिक डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल पे आते हैं। यहाँ पर देखते तो हमारे पास क्या हुआ, let's go back to our step again, है ना। एसिडिक का continuing from acidic, continuing acidic dehydration of alcohol. ठीक है, आपका acidic dehydration of alcohol step two था, ठीक है। Step two is formation of carbocation. तो स्टेप टू में फॉर्मेशन ऑफ carbocation को देखा जाए, फॉर्मेशन ऑफ carbocation इसको देखते हैं। तो फॉर्मेशन ऑफ carbocation में ये निकला C H three C H O H two पे positive and C H three, this is a good leaving group, ये बाहर चला जाएगा। मेरे पास आया C H three C H पे positive and C H three. देखो किसी को भी डाउट है क्या बच्चे, सी एच थ्री कैसे, वाटर चला गया, अब वाटर चला गया, ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा, अगर इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये आपके पास होगा। क्या कोई डाउट है इसमें फॉर्मेशन ऑफ carbocation में? नेक्स्ट आपके पास क्या होगा, step three, elimination of hydrogen slash formation of alkene. अगर अब आप देखोगे वापस से बीटा वाला चीज याद रखना, आपके पास ये सी एच थ्री है, सी एच पे पॉजिटिव है, सी एच थ्री है, और आप क्या कर रहे हो, आप यहाँ से H plus निकालने वाले हो, या तो यहाँ से निकल सकता है या तो वहाँ से निकल सकता है, क्योंकि ये दोनों ही सेम है, ठीक है। तो मैं इसमें किसी एक तरफ से निकाल दे रहा हूँ सी एच टू पे, यहाँ पे H, और कौन लेके जाएगा, H S O four minus. बात है ये सर कहाँ से आ रहा है, भैया जहाँ से भी एसिड आया होगा वहाँ पर उसका एनायन पार्ट बना होगा कि नहीं बना होगा, और ये इसको लेके जाएगा। ये इसको जब लेके जाएगा तो ये तुम्हारे पास, अ, जैसे ही H plus लेके गया तो इधर कैसा चार्ज आएगा, इधर नेगेटिव आएगा, and you will get a double bond, because यहाँ पर आपने जो एसिड लिया है that is helping in dehydration, that is merely a catalyst, वो एसिड वापस से रीजनरेट हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? एच टू एस ओ फोर की जगह you can also take H three P O four, even A L two O three, आगे हम चैप्टर में देखेंगे, ठीक है, can be taken for dehydration other than H two S O four. क्या किसी को भी एसिडिक डिहाइड्रेशन ऑफ वाटर में डाउट है? वो वाटर कह रहा हूँ, अल्कोहल में। क्या एसिडिक डिहाइड्रेशन, क्या ई वन रिएक्शन समझ में आया कि ई वन रिएक्शन क्या होता है? E one reaction S N one जैसी है, बट यहाँ पर अल्कीन बनता है। E two reaction S N two जैसी है, कंडीशंस भी लगभग लगभग सेम होती है, बस एलिमिनेशन हायर टेम्परेचर में होता है और ई टू में भी स्ट्रॉन्ग बेस की जरूरत होती है। क्या किसी को भी डाउट है यहाँ पर?
बताओ जी, किसी को भी डाउट की ना नोट?
No sir.
पक्का?
सर।
चलो जी, ठीक है, ये तो हमने ई वन रिएक्शन कर डाली पूरा डिटेल में। अब ई वन के बाद हमारे पास आता है एडिशन रिएक्शन। हमने एलिमिनेशन पूरा कर डाला, यानी एलिमिनेशन में ई टू ई वन कर लिया हम लोगों ने, S N one S N two कर लिया, सब्सटीट्यूशन में इलेक्ट्रोफिलिक भी कर लिया हमने, फ्री रेडिकल भी कर लिया हमने, सारे टाइप के वो रिएक्शंस कर लिया। पहले यहाँ तक देख लो, आज का होमवर्क सुनो क्या होने वाला है सबका, ठीक है। अभी तो हम और आगे पढ़ रहे हैं, पर आज का होमवर्क सुनो आज का क्या होगा, बहुत ध्यान से, ये करना ही करना है यार, ठीक है, क्योंकि हमारे पास भी, हमें भी कोर्स खत्म करना है, है ना, हम इतना ज्यादा लंबा नहीं खींच सकते। ये मैंने आपको शीट भेजा हुआ है, ये वाला मैंने शीट आपको भेजा हुआ, बहुत पहले भी भेजा हुआ था, बट हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में पहले तो मैं इसके थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा। फर्स्ट थर्टी क्वेश्चंस बहुत डिटेल में, ठीक है, फर्स्ट थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा। किसी को भी दिक्कत है इसमें, जो भी मैंने तुम्हें पढ़ाया है या जो मैं पढ़ाने वाला हूँ वो सारी चीजें आ जाती है। मुश्किल से दो से तीन चीजें होंगी जो ऐसे कि सर ये क्या होता है वो नहीं पढ़ा होगा, तब तक वो हो जाएगा। बट अभी के लिए I am Fairlie confident कि यहाँ पर ये जितना भी मैंने तुम्हें पढ़ाया है ये सारी बातें इसमें कवर अप हो जाती है। क्लियर? या जो भी मैं पढ़ाऊंगा, क्या किसी को भी दिक्कत है? ये वाले थर्टी क्वेश्चंस आपके होमवर्क रहेंगे for the next class. Done?
Yes sir.
ठीक है, सबने ही अटेम्प्ट करने, थर्टी क्वेश्चंस कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही थोड़ा सा काम है, इतना कुछ भी नहीं है। आप ये करोगे, आपको ना बच्चे, हम जो भी पढ़ रहे हैं, हम सब कुछ पढ़ रहे हैं, हम सब कुछ जैसा भी जा रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है उसका एप्लीकेशन। ऑर्गेनिक में लोगों को दिक्कत एप्लीकेशन में आती है और एप्लीकेशन प्रैक्टिस करके ही समझ में आता है या क्वेश्चंस करके ही समझ में आता है। आप पहले ये वाले करो, फिर मैं आपको और क्वेश्चंस भेजूंगा, फिर उन क्वेश्चंस को भी करेंगे। सारे के सारे हम कोशिश करेंगे कि क्लास में ही मैक्सिमम डिस्कशन कर लें। ओके, चलेगा?
यस।
चलो जी, ओके, नेक्स्ट।
सर एक डाउट रह गया था।
हाँ बताओ।
सर आपने जो वो rearrangement में स्पेशल केस कराया था ऑक्सीजन वाला,
हाँ,
सर उसमें जो प्रोडक्ट बनेगा एक ही बनेगा या काफी सारे बनेंगे?
ये वाला,
मतलब जितने हो सकते हैं।
ये वाला नहीं बच्चे, इसमें यही बने,
हाँ। हाँ सर।
ठीक है, जो सबसे मोस्ट स्टेबल है वही बनेगा ना।
ओके सर।
चलो जी, आज नेक्स्ट देखना, नेक्स्ट is addition reactions की बात करते हैं।
एडिशन रिएक्शंस ये हमारी लास्ट टाइप की रिएक्शंस है। फिर हमारा पूरा कार्यक्रम बस एनसीईआरटी पे शिफ्ट हो जाएगा। एडिशन रिएक्शन में let's start with first is electrophilic addition reaction electrophilic addition reaction ठीक है? Electrophilic addition reaction in alkenes अलग अलग केसेस हैं, ऐसा नहीं है कि इसके अलावा कहीं नहीं हो सकता, बहुत जगह होता है, हम अल्कीन्स में पढ़ने जा रहे हैं। आज अल्कीन्स के साथ किया जाए एग्जाम्पल एक जनरल रिएक्शन ले लेते पहले। जनरल रिएक्शन कैसे होगा? सारे लोग देखना। ये आपके पास है C H three C H double bond C H two and you have H C L जैसे आप एच सी एल लोगे, ये कुछ ऐसे बनेगा C H C L and C H three ये आपका electrophilic addition reaction है। Let's talk about mechanism and इसी में बात आती है Markovnikov product and anti Markovnikov product है ना? मैकेनिज्म पे चलते हैं, आ जाओ। देखना सारे लोग मैकेनिज्म में क्या step one attack of electrophile attack of electrophile अच्छा एक चीज समझना आप लोग यहाँ पे, जो कि बहुत ही सिंपली क्लियर हो जाती है। HCl में आपके पास क्या होगा? H plus और Cl minus ऐसे करके ब्रेक डाउन कर जाएगा। और Cl minus क्या होगा? Cl minus के पास इलेक्ट्रॉन है, डबल बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन है, Cl minus के पास इलेक्ट्रॉन है। कभी भी कभी भी ये चीज याद रखना, नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन के पास नहीं आता। हमने एस एन ए आर भी किया था, याद है किसी को एस एन ए आर के बारे में बात किया था जब यहाँ पर क्लोरीन लगा था और ओ एच माइनस को भेज रहे थे, और कितना ज्यादा टेम्परेचर और प्रेशर लगा था, याद है? बहुत ही 300 एटीएम प्रेशर की बात हुई थी, खूब सारा 673 के आसपास टेम्परेचर था। क्यों? क्योंकि ये जो तुम्हारे पास न्यूक्लियोफाइल है, इसके पास इलेक्ट्रॉन है, इसके पास इलेक्ट्रॉन है, दो चीजें इलेक्ट्रॉन रिच पास में जाएँगी, रिपल्शन होगा। सबसे इजी कौन आएगा? H plus. Electrophile जाएगा जहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स हैं। इलेक्ट्रोफाइल is H plus, इसके पास इलेक्ट्रॉन कम रिंग में, या फिर आपके पास जो डबल बॉन्ड है इनमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा, तो ये H plus इस पोजीशंस पे आके अटैक करेगा। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये वाली बात समझ में आई कि नहीं आई? हाँ या ना? H plus क्यों अटैक करेगा? किसी को डाउट है कि H plus ही सर क्यों अटैक करेगा, ये बताओ। H plus वाली बात में तो किसी को डाउट नहीं है ना?
नो सर
ठीक है, अब H plus attack करेगा। हमने शुरुआत ही ऐसे की थी, मीजोमेरिक इफेक्ट। H plus तुम्हारे पास अगर इधर अटैक किया, अगर H plus इधर अटैक किया तो पॉजिटिव इधर आएगा, और अगर H plus इधर अटैक किया तो पॉजिटिव किधर आएगा? पॉजिटिव इधर आएगा।
होगा कि नहीं होगा? अगर H plus इधर अटैक किया तो इधर आएगा, H plus उधर अटैक किया तो ये इधर आएगा। हम खुद डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा वाला carbocation स्टेबल होगा। आप बताओ वन या टू?
वन।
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 हटा देंगे भाई, जो ज्यादा स्टेबल carbocation है वही बनेगा। जब वो बनेगा तो हम आगे चलेंगे, ठीक है। ये carbocation बन गया अटैक ऑफ इलेक्ट्रोफाइल से। अब आपके पास सेकंड स्टेप में क्या होगा? Step two, product formation. Product formation, यहां पर एक चीज ध्यान देना, स्टेप नंबर वन के बाद carbocation है तो यहां पर क्या चीज है? Rearrangement पॉसिबल है। Rearrangement is possible कि अगर ऐसा कुछ हो गया तो क्या पता rearrangement हो जाए, ठीक है। Rearrangement is possible. क्या किसी को डाउट है इसमें? नेक्स्ट चीज अगर आप देखो तो प्रोडक्ट फॉर्मेशन का क्या मतलब है? जो C H three C H पे positive, C H three C L minus आपके पास बचा है, ये नेगेटिव इस पॉजिटिव के पास जाएगा, आपका प्रोडक्ट बन जाएगा। This is your electrophilic addition reaction. सारी electrophilic addition reaction इसी तरीके से चलती है। कहो तो कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। Electrophilic addition reaction में कोई डाउट है इसमें?
सर हम बनाई स्टेबल carbocation रहे हैं तो rearrangement क्यों करना है?
कोई और भी स्टेबल बन सकता है।
अच्छा, उससे भी ज्यादा।
यस, ठीक है। अभी देखना क्वेश्चंस करेंगे तो आएगा, करूं?
यस।
ठीक है, चलो जी आ जाओ। Questions, give product.
सुनो तो और चले रखा बहुत बढ़िया खाना पापा का तो प्रसाद।
Done.
सारे हो गए?
यस.
ओके।
Done sir.
Done.
Yes sir.
आज भी फर्स्ट वाला केस डिस्कस करने जा रहे हैं और समझे। अगर फर्स्ट केस की बात आप करोगे, सी एच पे पॉजिटिव सी एच थ्री रीअरेंज होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। C H two C H three and final product क्या बनेगा? क्या ये बात समझ में आई?
Yes sir.
कितने लोग का सही है ये? हैंड रेज कर दो। ये अरे वाह, चलो good good, very nice very nice, चलो जी वेरी गुड वेरी गुड, चलो ओके। नेक्स्ट वाला बताओ, नेक्स्ट वाला बताओ। नेक्स्ट वाले को अगर देखें, जिसका गलत था क्या उनको पता चल गया कि क्या गलती थी या कैसे करना है?
Yes sir.
चलो जी ओके। देखना अब इसके बाद क्या होगा अगले वाले में, इस बार carbocation आप किधर बनाओगे, यहाँ पे बनाओगे या अगले वाले पे? बताओ जी। ये वाले
Sir I think NO2 वाला भी कार्बन है उस पे होना चाहिए।
अगले वाले पे।
NO2 वाले कार्बन पे होना चाहिए। क्यों होना चाहिए?
सर क्योंकि NO2 ज्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है एज कंपेयर टू H।
ठीक है, अब ये बताओ क्या carbocation इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से स्टेबलाइज होता है? याद करो, अगर आपके पास खाने पीने को नहीं है, क्या मैं आपको और ज्यादा आपसे खाना पीना छीन लूंगा?
No sir.
ठीक है, NO2 का असली स्ट्रक्चर कैसा होता है, ऐसा होता है कि नहीं होता है? अब ये बताओ, ऐसे बंदे के पास आप भेज दोगे इस carbocation को, आप इतने बेदर्द हो क्या? नहीं ना, यहाँ पे नहीं जाएगा। हमने पढ़ा था कि carbocation stabilised by electron donating groups, जो डोनेट करते हैं। आई बात समझ में? तो इसमें ये डोनेटिंग ग्रुप नहीं है, आप इसे यहाँ नहीं भेजोगे। क्या ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? सार्थक क्लियर है? क्यों नहीं भेजो?
यस।
इसका असली स्ट्रक्चर ऐसे याद रखना कि एक पॉजिटिव को दूसरे पॉजिटिव बगल में तो बेचारा परेशान कर देगा इसको। ये ज्यादा स्टेबलाइज होगा, अगर ये ज्यादा स्टेबलाइज होगा तो इसमें जो carbocation बनेगा वो ये है, तो इसमें बी आर किधर लगेगा?
किसी को भी डाउट है इसमें? किसी को भी डाउट है? जल्दी बताओ भाई। एनीवन जिसको भी डाउट है इसमें? एनीवन? चलें आगे, नेक्स्ट वाले को करें। इस वाले में क्या बनेगा? ओके, ये बेंजीन रिंग है, ठीक है, यहाँ पर benzene ring, C H two, C H पे positive, C H three. I think कि सबको दिख रहा होगा क्या होने वाला है। rearrangement, rearrangement होते ही सी एच पे positive, C H two, C H three, and what do we get? किसी को डाउट है इसमें?
No sir.
ठीक है, फोर्थ वाले को देखते हैं। पक्का किसी को भी डाउट तो नहीं है आता कैसे हम कर रहे हैं? फोर्थ वाले को, फोर्थ वाले को देखे जाए। फोर्थ वाले को अगर आप देखोगे तो ये तो आपको समझ में आ रही है कौन सा केस है भाई। इस बार क्या होगा, कौन बताएगा? कुछ हिंट दो।
Ring expansion.
Ring expansion,
Sorry expansion.
तो ये carbocation ये बनेगा, रिंग एक्सपैंड करेगा। रिंग अगर आप एक्सपैंड करोगे तो फाइव से सिक्स ऐसे जाएगा पॉजिटिव, और ये क्या बनेगा, बी आर माइनस इस पे जाके जुड़ेगा, ये बनाएगा ये। क्या कोई डाउट है इसमें? नेक्स्ट वाले केस में यहाँ पे पॉजिटिव बनाया, इसको शिफ्ट कराया, ये बनाया, बी आर लगाया। इसमें लोगों को थोड़ा सा डाउट होता है, उन्हें होता है कि सर ये वाला carbocation अगर बनाएँगे तो ये तो कम स्टेबल है, ये वाला बनाएँगे तो ज्यादा स्टेबल है, है कि नहीं? पर अगर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अगले स्टेप में क्या है, वो तुरंत रीअरेंज करके बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, इसलिए हम कोशिश करते हैं ये वाला carbocation बनाने की। क्या ये बात समझ में आई?
Yes sir.
एक और लास्ट क्वेश्चन, एक लास्ट क्वेश्चन बस, फिर आपका काफी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा।
Done.
Sir O C H three भी तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है।
बिल्कुल सही कह
तो मतलब यहाँ पे हमने मतलब
लोन पे डोनेट करेगा ना।
ठीक है।
ठीक है, ये चीज छोटी छोटी बातों का ध्यान देना ना। ये C H three C H two, अब यहाँ पे सी एच पे बी आर और ये ओ सी एच थ्री, ठीक है। इसका एक और बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल लेना, example is addition to alkyne. ये तो इलेवेंथ क्लास से पढ़ते हैं, मैं आपको थोड़ा रिवाइज करा दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट केस है और इसमें भी यही चीज होती है। आपके पास है C H three C triple bond C H and H B R. जैसे ही आप एच बी आर करोगे तो देखना ये तो नॉर्मल केस रहेगा कि सर ये क्या किया जाए, तो ऑब्वियस सी बात है carbocation बीच में ही आएगा सी एच टू एंड आपके पास क्या बनेगा यहाँ पे बी आर लग जाएगा। कोई डाउट है इसमें पहला वाला? Let's say आप इसमें फिर से डालोगे एच बी आर, तो इस बार क्या बनेगा, carbocation किधर बनेगा, carbocation अभी भी बच्चे बीच में बनता है। क्यों बीच में बनता है? ब्रोमीन अपना लोन पेयर डोनेट करता है। आई बात समझ में? ये चीज लोग मिस कर जाते हैं कि अरे ब्रोमीन तो इलेक्ट्रॉन खींचेगा। हाँ सही बात है, इलेक्ट्रॉन खींचेगा, बट रेजोनेंस के थ्रू इलेक्ट्रॉन देगा भी तो। हैलोजेंस का जो फंडा है वो यही फंडा है जो अभी हम थोड़ी देर में देखने जा रहे हैं, that is कि वो सिग्मा से खींचते हैं और पाई से डोनेट करते हैं। यहाँ पे जैसे ही आएगा तो दूसरा बी आर इधर लगेगा, बी आर बी आर और सी एच थ्री। क्या ये वाली बात समझ में आई? क्लियर हुआ? ये वाले का एक और एक्सटेंडेड एग्जांपल जो कि एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, अनिका क्लियर है, याद रहेगा ये वाली बात?
Yes sir.
चलो जी, ये हमारे पास electrophilic addition reaction हो गया, ठीक है। Electrophilic addition reaction के बाद आपके पास क्या है? Electrophilic addition reaction के बाद फ्री रेडिकल। चलो जी, फ्री रेडिकल एडिशन की बात करें, फ्री रेडिकल एडिशन हम टुवर्ड्स the end आने वाले हैं, मतलब अपने रिएक्शन मैकेनिज्म के।
Yes sir.
अब सिर्फ आपको ना मेरी बात अगर मान लिया तो मजा आ जाएगा आपको, मैं सच बता रहा हूँ आपको। जितना भी मैंने अभी पढ़ाया ना, ये आपने अगर इस नेक्स्ट कमिंग वीक में अगर आपने बस इतना बहुत अच्छे से कर लिया, बार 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 बार, आप जितना रिवाइज कर सकते हो, अच्छा ये ऐसे जुड़ता है, ये ऐसे जुड़ता है, ये ऐसे होता है, ये ऐसे होता है, पीस ऑफ केक, पूरा ऑर्गेनिक पीस ऑफ केक, उसके बाद कुछ नहीं बचता, सिर्फ याद करने वाली बात रह जाएगी, कुछ कुछ बातें, और फिर प्रैक्टिस, आपको सब समझ में आएगा क्या हो रहा है। ठीक है, क्या किसी को भी डाउट है? रिवाइज तो कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो आप?
कर रहे हैं।
है ना? डेली आपको रिवाइज करना, आपको अब क्वेश्चन मिलना शुरू हो जाएँगे। मैं आज अब से आपको ना भेजना शुरू कर दूँगा, भाई ये करो ये करो, ये शीट करो, ये करो। फिर डिस्कशंस पे ध्यान देंगे। डिस्कशन के थ्रू जो भी बचा होगा वो हमारा क्लियर हो जाएगा, क्लास ही में क्लियर हो जाएगा। देखिए मेरे पास पिछले साल के पोल के पेपर्स हैं जो कि एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, मेरे पास और भी ऐसे टेस्ट पेपर्स हैं, मैं सारे के सारे आपको भेजता रहूँगा कि अब भैया इस इस वाले चैप्टर का आप ये करो, फिर इसको डिस्कस करेंगे, इस वाले का ये करो, इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो जी, फ्री रेडिकल की बात करते हैं। In presence of presence of organic peroxide, ठीक है, इसको ऐसे जनरल क्या बोलते हैं, जनरल ऐसे यूज करते हैं आर टू ओ टू, इसका मतलब है आर ओ ओ आर, ठीक है। और एक एग्जांपल अगर आप देख लोगे तो ये हो जाएगा बेंजोइल परऑक्साइड, ठीक है। ऐसे कुछ भी हो सकता है। परऑक्साइड क्या होता है ना, परऑक्साइड यहाँ से अनस्टेबल होता है because of lone pair lone pair repulsion. ये सब हम इलेवेंथ में पढ़ते हैं, lone pair lone pair repulsion की वजह। एक सेकंड, क्या ये खाते, एक सेकंड।
चलो जी चले। In presence of organic peroxide general R two O two, R O O R, क्या ये बात समझ में आई? आर ओ ओ आर, तो यहाँ पे ऑक्सीजन के लोन पेयर की वजह से क्या होता है, ये लोन पेयर लोन पेयर के बीच में रिपल्शन होते हैं और ये रिपल्शन की वजह से ये बॉन्ड वीक होता है। नेक्स्ट आपके पास क्या होगा, इसमें जो पॉइंट्स बता रहा हूँ वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट है, in presence of organic peroxide के बाद, uh, intermediate is, intermediate is carbon free radical, intermediate is carbon free radical only given by HBr, बहुत important, not by HCl because bond energy of HCl is very high. HCl को ऐसे तोड़ नहीं पाएँगे हम, उसका बॉन्ड एनर्जी, HCl के बीच का बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता है। और अगली चीज क्या है आपके पास, HI do not give because, ठीक है, HI do not give because ये जो आपका H, H dot और I dot में टूटता है, this I dot forms I2 instead of attacking, instead of attacking, ठीक है, and then I2 does not break. क्या ये वाली बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही बच्चे? ये जो भी मैं पॉइंट्स लिख रहा हूँ ये सारे पॉइंट्स क्वेश्चन के आंसर्स हैं, आप ये मान के चलो, ये कुछ भी ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ, ये सब चीजें ना एक एक पॉइंट आपका सीधे क्वेश्चन आता है इस बात पे, भाई कौन देता है, एच बी आर देता है। क्या ये वाली बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है?
हाँ या ना?
Yes sir.
चलो जी, नेक्स्ट, नेक्स्ट आज समझते हैं। इसका एग्जाम्पल एक बार लेके चलते हैं, that is C H three C.
Sir last point बता दीजिए।
बच्चे ये कह रहा है कि जो आपका एच डॉट और I dot में ब्रेक किया, आपको एग्जाम्पल एक बार मैकेनिज्म के थ्रू लेके जाता हूँ फिर समझाता हूँ, ठीक है। आ जाओ जी, ये देखना, ये आपके पास है C H two C H three and, uh, H, H B R R two O two लिख दिया मैंने। इसका फाइनल प्रोडक्ट क्या आएगा, C H three C H two B R C H and C H three. क्या ये बात समझ में आई? ये रहा, मैकेनिज्म पे चलते हैं, मैकेनिज्म समझना। Step one, generation of free radical. पहले फ्री रेडिकल बनते हैं, कैसे बनते हैं? आपके पास आर ओ ओ आर ये है, आपके पास किसमें टूट जाएगा, यहाँ से होमोलिटिक क्लीवेज होगा, टू आर ओ डॉट में क्लियर होगा। अब जो आर ओ डॉट है ये जब एच बी आर के पास जाता है, आप एक चीज समझना, मैंने ऐसे याद रखा हुआ है, ऑड और इवन डॉट से डॉट बनता है। क्यों? क्योंकि ये ऑड इलेक्ट्रॉन है, ये इवन है। Odd plus even is always odd, always, math का रूल है। यहाँ पर अगर आप देखोगे you have to electrons और ये डॉट से ये डॉट लेके गया, you will have R O H plus B R dot. क्या ये बात समझ में आई? Now this is the electrophile, this is the electrophile जो वहाँ जाके अटैक करने वाला।
Yes.
ये इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा तो सेकेंड पॉइंट क्या होगा, step two is attack of electrophile. Step two is attack of electrophile. तो जैसे ही आपके पास अटैक ऑफ इलेक्ट्रोफाइल होगा, C H three C double bond C H two C H three, आपने अटैक कराया बी आर डॉट। मैं दो तरीके से बता रहा हूँ, एक बार यहाँ पे हो सकता है ये केस वन है, और एक बार यहाँ पे हो सकता है ये केस टू है। आज वो सारे लोग देखना, अगर आपने यहाँ पर बी आर डॉट लेके आए तो इस बार ये बॉन्ड होमोलिटिक क्लीवेज होगा, ये बी आर डॉट इधर जुड़ा तो डॉट बीच में आएगा। देखना सारे लोग, क्या ये वाली बात समझ में आई कि नहीं आई? यहाँ पर देखना सी एच टू पे B R and C H three, क्या डॉट समझ में आया कि नहीं आया? ये समझ में आया कैसे आया? हाँ या ना, जल्दी बताओ।
Yes.
नेक्स्ट आपके पास अगर उस तरफ से अटैक हुआ तो बी आर इधर आएगा, सी एच थ्री इधर आएगा और सी एच टू पे डॉट आएगा।
पहले सारे लोग चेक कर लो, क्या किसी को भी डाउट है इसमें कि ये कैसे हो रहा है। आपने डॉट डॉट में तोड़ दिया, डॉट डॉट में तोड़ दिया, क्या ये बात समझ में? डॉट डॉट में तोड़ दिया, डॉट डॉट में तोड़ दिया। जैसे ही आपके पास बी आर डॉट आया तो ये डॉट इधर आ गया, अगर इस तरफ से आएगा तो डॉट डॉट मिलके ये आया, इधर डॉट आ जाएगा। क्या किसी को भी डाउट है? कौन बता रहा है ए और बी में कौन सा वाला स्टेबल है? ए और बी में which is more stable?
Sir B.
B वाला। ओके, बी वाले को हम देखते हैं। फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी बच्चे कैसे देखते हैं? आर एच आई करके क्या रेजोनेंस है? नहीं। क्या इंडक्टिव है? हाँ ठीक है, पर इंडक्टिव कितने का लग रहा है यहाँ पर? उससे पहले हाइपर कॉन्जुगेशन चेक करते हैं। इसके कितने अल्फा हाइड्रोजन है? जीरो अल्फा हाइड्रोजन। इसके कितने अल्फा हाइड्रोजन है? एट अल्फा हाइड्रोजन। चेक कर लो आप, देखो इस वाले के साथ कितने, तीन इधर, तीन इधर, दो इधर। इस वाले पे आप करोगे, इस पे जीरो अल्फा हाइड्रोजन है। जीरो अल्फा हाइड्रोजन और तीन अल्फा हाइड्रोजन, कौन ज्यादा, सॉरी एट अल्फा हाइड्रोजन, कौन ज्यादा स्टेबल है? ए वाला। क्या सबको दिखाई दिया ए वाला कैसे ज्यादा स्टेबल है? जल्दी से बताओ, क्या ए वाला,
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
ए वाला ज्यादा स्टेबल है? ए वाला ज्यादा स्टेबल है, इसका मतलब ए वाला बनेगा, ये वाला नहीं बनेगा। तो अब जो प्रोडक्ट है वो आगे इसके थ्रू जाएगा। स्टेप टू के बाद स्टेप थ्री, ठीक है, extraction of H and product formation. Extraction of H in product formation. तो जब आप सी एच थ्री जाओगे, ये C H two B R, ये dot and C H three, ये जो आपके पास एच बी आर है, ये यहाँ से एच निकाल लेगा। आई बस वापस से ये जो डॉट है, ये डॉट यहाँ पे जाके एच निकालेगा और वापस से आपके पास क्या बन जाएगा, ये आपके पास बन जाएगा बी आर डॉट, है ना। तो ये क्या है, ये this is a chain step, this is a chain mechanism, लगातार बनता चला जाता है। अब मैं आपके जो पुराने डाउट्स है वो क्लियर कर देता हूँ। पहले यहाँ तक देखो, आर you clear कि ये क्या हो रहा है, how is this reaction proceeding? किसी को डाउट है इसमें? How is this reaction proceeding, किसी को भी डाउट है? हाँ जी बोलो जी, यस, ठीक है।
No sir.
अब देखना यहाँ पर क्या क्या बातें हो रही है, ये चीज समझते हैं। मैं ये कह रहा था फर्स्ट वाले केस में कि ये जो एच सी एल है वो टूटता नहीं है। इसका क्या मतलब है, जब आप इस प्रोसेस पे होगे और यहाँ पर जब आप एच सी एल के साथ करोगे, ये स्टेप नहीं होगा।
आई बात समझ में इशिका मैं क्या कह रहा हूँ? ये आप जाओगे एच डॉट लेने के लिए ना टूटेगा ही नहीं। और अगर HCl कभी भी टूटता है HCl अगर है तो टूटेगा तो वो H plus और Cl minus में ही ब्रेक डाउन करेगा, वो ब्रेक डाउन ही नहीं करता H dot और Cl dot में। क्या ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? मैंने क्या बोला?
Yes sir.
ठीक है, ये बॉन्ड स्ट्रेंथ की वजह से। नेक्स्ट क्या है? एच I does not ये वाला चीज, इसका क्या मतलब है? ये बन जाएगा, एच आई के साथ आप करोगे सब कुछ सही है, ये बन जाएगा, पर ये जो आई टू I dot है ना, ये I dot I dot मिलके आई टू बना लेगा, ये फर्दर I dot attack करने नहीं जाएगा। और अब जब आप सोचोगे सर कोई बात नहीं आई को फिर तोड़ देंगे, तो ये फिर नहीं टूटता। अगेन इसका बॉन्ड एनर्जी बहुत होता है तो ये दोबारा नहीं टूटता। एक बार आई टू बन गया, I two is a very stable species, फिर आगे कुछ नहीं होता। क्या ये वाली बात समझ में आई कि नहीं आई?
Yes sir.
आपका डाउट पूरा क्लियर हो गया?
Yes sir.
चलो जी, let's, let's do some questions on this. Give product, give product. इसको एक और एक छोटा सा गिव प्रोडक्ट से पहले, गिव प्रोडक्ट से पहले let me, uh, take a minute, है ना। मार्कोनिकॉफ, मार्कोवनिकॉफ, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? पहले तो ये किसमें होगा? Applicable for, applicable for unsymmetrical alkenes. What is a unsymmetrical alkene? इस बात को समझना। इस पॉइंट में एग्जांपल वन। अब ये बताओ, अगर आपके पास C H three, C H double bond C H, C H three है, आप इसमें एच बी आर जोड़ना चाहते हो तो चाहे कुछ भी कर लो, सेम प्रोडक्ट आएगा कि नहीं आएगा? ये दिमाग लगाओ। अगर आपने ऐसे करके जोड़ा C H two, C H पे B R and C H three, और सर मैंने दूसरी तरीके से कर दिया सी एच पे B R, C H two and C H three, ये काम कर दिया, ये बात बताओ, ये दोनों चीज क्या, क्या ये दोनों एक ही बात नहीं है? कैसे पता एक बात है? आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर। जैसे ही आप नॉमेनक्लेचर करोगे, यहाँ पर आप बस one two three four nomenclature करके देखोगे, टू पे ब्रोमो, वापस से करके देखोगे टू पे you will get bromo. क्या ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? यहाँ पे नहीं लगेगा।
Yes sir.
यहाँ पर हम जिस मार्कोनिकॉफ रूल की बात कर रहे हैं या मार्कोनिकॉफ एडिशन की बात कर रहे हैं, यहाँ पर नहीं लगेगा, not applicable. C applicable कहाँ पे होगा? रूल हमारे ना प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, and the problem comes is कि अगर आपके पास C H three, C H double bond C H two है, this is an unsymmetrical alkene, you can get two types.
ଏବେ ବାହାରେ ରେଡି ଯିବୁ ଦେଖୁ ପୁରା ତଳକୁ ଯାଇକି।
Okay, आपका माइक ऑन है सिमरन। चलो जी, चलो जी, देखना इसमें क्या है तुम्हारे पास सी एच थ्री, ये तुम्हारे पास सी एच पे B R and C H three, एक ये ऑप्शन है। एक और सेकंड ऑप्शन क्या है, C H three C H two C H two पे बी आर, एक ही ऑप्शन है। हम बोलते हैं जब जो negative part, if negative part goes to more substituted carbon of the alkane, then it is Markovnikov rule, Markovnikov's rule. क्या ये बात समझ में आ रही? मार्कोनिकॉव रूल क्या है? अब देखना, मोर सब्स्टिट्यूटेड कार्बन मतलब जिस कार्बन पे ज्यादा कार्बन जुड़े होते हैं उस पे निगेटिव पार्ट जाके लगता है, इसको मार्कोनिकॉव रूल बोलते हैं। I don't use it, I just use it for the case कि अगर मार्कोनिकॉव पे ही क्वेश्चन आ गया, जो कि आता रहता है, तब मैं इसको यूज करता हूँ, वरना मेरा मोड ऑफ, uh, अप्रोच क्या रहता है, make the carbocation, see carbocation कहाँ ज्यादा स्टेबल है, form the product, as simple as that. क्या ये बात समझ में आ रही सबको? बट अगर मार्कोनिकॉव पे आ गया तो हमें ये बात पता होनी चाहिए, तो मार्कोनिकॉव को हम छोड़ नहीं सकते। क्या किसी को भी मार्कोनिकॉव रूल में डाउट है?
No sir.
ठीक है, if just the opposite happens we call it anti Markovnikov. अगर आप इसको देखोगे ऊपर, ये जो है आपके पास, ये एडिशन, फ्री रेडिकल एडिशन, इसके तीन नाम है। इसको खराश इफेक्ट भी बोलते हैं, Kharasch effect, I don't know exactly, ये शायद स्पेलिंग ऐसे ही कुछ है, खराश में सी एच भी आता है, या फिर परऑक्साइड इफेक्ट भी बोलते हैं इसको, या फिर इसको एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन भी बोलते हैं, एंटी मार्कोवनिकॉफ एडिशन भी बोलते हैं। बिल्कुल उल्टा हो रहा है जैसे मार्कोनिकॉफ में होता है, इसलिए इसको एंटी मार्कोनिकॉफ भी बोलते हैं। किसी को डाउट है? किसी को डाउट है इसमें? क्लियर? चलिए आगे, Let's do some questions इस पे।
Yes sir.
सर ये एंटी वाला बता दीजिए कैसे होगा।
एंटी वाला, एंटी वाला कैसे होगा ये, मतलब एंटी वाले में क्या चीज बताओ, बताओ। ओके,
नहीं मतलब अपोजिट कैसे?
अच्छा अच्छा, इसमें नॉर्मल अगर आप एच बी आर को जोड़ते, लेट्स टेक कि यहाँ पर हम ये करके देखते हैं, सिर्फ एच बी आर को डालूँगा तो what will be the product, C H three B R C H three, ये बनता है कि नहीं बनता?
Yes sir.
अच्छा आप ये देखो, इसका जस्ट ऑपोजिट नहीं बन रहा, देखो इस डबल बॉन्ड पे आपने बी आर ऐसे जोड़ा, मार्कोनिकॉफ। डबल बॉन्ड पे आपने बी आर इस बार यहाँ पे जोड़ा, एंटी उल्टा नहीं हो गया?
Yes sir.
आ गया समझ में एंटी मार्कोनिकॉफ क्या है? कि जो आप नॉर्मली मार्कोनिकॉफ में करते उसका उल्टा कर दो तो उसको एंटी मार्कोवनिकॉफ बोलते हैं।
हाँ, आ गया।
चले जी आगे करे क्वेश्चंस।
Yes.
चलो जी, question is give product, give product.
Done sir.
अच्छा जी करें। मैंने आपको बहुत ही प्यारी सी एक पीडीएफ भेजी है, प्यारी इन the sense कि वो प्यारी नहीं, इसमें बहुत अच्छे क्वेश्चंस है। जितना भी अभी तक हमने पढ़ा है रिएक्शन मैकेनिज्म का, सारा का सारा उसमें से सारे प्रीवियस ईयर्स भी हैं, वो है, आपने वो कंप्लीट करनी है, सीधी सी बात। गिन के उसमें पचास सौ क्वेश्चंस होंगे। अब अपना फंडा सुन लो हम क्या करने जा रहे हैं। हम नेक्स्ट क्लास में वो थर्टी क्वेश्चंस करेंगे डिस्कस और इसके फ़र्स्ट टेन। क्लियर?
यस।
यस सर।
क्या चीज बच्चे, ज्यादा हो जाएगा क्या?
नहीं सर, ऐसे बोल रहे थे।
अच्छा ओके ओके, मुझे लगा आप कह रहे हो ज्यादा हो जाएगा सर। चलो जी ठीक है, तो हम इसका ये जो आपको पीडीएफ दी है मैंने, इससे फर्स्ट क्लास में तो मैं पहले दस करने जा रहा हूँ, और प्लीज आप लोग सॉल्व जरूर करना यार, है ना, वरना फिर मजा नहीं आएगा, आप बैठ के बस देखते रहोगे, तो एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं हो पाएगा, है ना। अगर आप पार्टिसिपेट करोगे बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी चीजें। इसमें नीट वाले क्वेश्चंस भी है, बहुत ही बहुत ही आसानी से हो जाएगा। चलो जी, आप बस इसमें किया जाए तो ये बनेगा C H three C H two C H two B R, क्या ये बात सही है?
यस।
नेक्स्ट आप करोगे इसमें क्या आएगा, C H two C H two B R.
Sir होगा ही नहीं थर्ड वाला तो।
हाँ तो
हाँ सर, ऐसे ही कैसे कर रहे हैं?
हाँ तो एच सी एल के नॉर्मल कर दिया मैंने।
सर नॉर्मल कैसे?
अरे नॉर्मल जैसे नॉर्मल होता है। अगर इसमें देखो आ- आपने are to O two का कोई इफेक्ट नहीं होगा ना, are to O two का इफेक्ट नहीं होगा, ऐसा थोड़ी ना कि एच सी एल रिएक्ट नहीं करेगा इस पे। मेरी बात समझ में क्या क्या?
सर मतलब सी एल ऐड हो जाएगा।
और क्या नॉर्मल ये क्या होगा, H plus और सी एल माइनस में ब्रेक डाउन कर जाएगा, H plus जाएगा, H plus इधर आया, सी एल माइनस इधर पे आके अटैक, खत्म।
एच।
समझ नहीं आया।
तो आपने ऊपर जो पॉइंट लिखा था उसकी वैलिडेशन क्या है?
जो मैंने ऊपर पॉइंट लिखा था, यस ये वाला,
हाँ हाँ।
तो उसमें मैंने ये लिखा था इसका बॉन्ड एनर्जी बहुत ज्यादा हाई है, ये डॉट में नहीं टूटता।
ओ ठीक।
ऐसा ये डॉट में नहीं टूटता, ठीक है। Always H plus and C L minus लिख दे रहा हूँ ये भी, ठीक है। Always H plus and C L minus. तो आपके पास मैं कह रहा हूँ आर टू ओ टू का कोई इफेक्ट नहीं होगा। That doesn't mean कि एच सी एल ही नहीं कुछ रिएक्ट करेगा, एच सी एल तो नॉर्मल ऐड करता ही है। अगर मैं इसमें are to O two ना लिखता तो आप ये प्रोडक्ट तो बनाते ही, यही बनाते, ठीक है।
हाँ हाँ सही बात।
तो are to O two का कोई इफेक्ट नहीं है, तो अभी क्या दिक्कत है, इफेक्ट नहीं है तो वो लिखा हुआ है प्रोडक्ट तो यही बनेगा। वापस से सुन लो कैसे बनेगा। जो H plus है वो अटैक करेगा इधर पे, पॉजिटिव किधर आएगा बीच में, पॉजिटिव इधर आएगा, सी एल माइनस इस पे अटैक करेगा और आपका प्रोडक्ट बन जाएगा। इशिका अभी क्लियर है?
Yes sir.
आया समझ में? ऐसे फंसाया जाता है छोटे छोटे बच्चों को, है कि नहीं? चले
यस।
चलो जी, हमारे पास एक न्यूक्लियोफिलिक एडिशन की बात रह जाती है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की बात करते हैं। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ये वापस से अल्डिहाइड कीटोन में आएगा तो इसको और डिटेल में करेंगे, अभी थोड़ा सा समझ रहे हैं। In carbonyl groups, in carbonyl groups, carbonyl group में बात करने जा रहे हैं, क्या होने वाला है देखना। सी डबल बॉन्ड ओ, ये वाले पे पार्शियल पॉजिटिव होगा, पार्शियल नेगेटिव होगा। रीजन कौन बताएगा भाई? सिंपल सी बात है, आपका जो कार्बन है उससे ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, अगर ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है तो इस पे पार्शियल नेगेटिव आएगा और इस पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा, है कि नहीं है? इस पे पार्शियल नेगेटिव आएगा और इस पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा। क्या किसी को डाउट है इसमें?
No sir.
ठीक है, इस पे पार्शियल नेगेटिव, इस पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा। Next what will happen is कि अगर आपने इसके अंदर क्या ले लिया, let's say you have C N minus, तो C N minus is a very strong nucleophile, it will go attack over here. अब यहाँ पर देखना इसका जो अटैक है, this attack of nucleophile depends on two things, this attack depends on two things. First क्या है, बहुत इजी इजी केसेस है। Attack depends on two things. First is going to be आपका स्टेरिक हिंड्रेंस, स्टेरिक hindrance. Steric hindrance क्या भाई, मान लो यहाँ पे ग्रुप बहुत बड़े बड़े लगे, सी एन माइनस का अटैक मुश्किल नहीं हो जाएगा। Second is going to be partial positive charge on carbon. अगर हिंड्रेंस ज्यादा है तो रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसको अच्छे से लिख देते हैं। पहले बताओ स्टेरिक हिंड्रेंस समझ में आया कि नहीं आया? अगर हिंड्रेंस आपके पास ज्यादा है तो रेट क्या हो जाएगा रिएक्शन का, कम हो जाएगा। सेकंड आपके पास partial positive charge on carbon, अगर आपके पास चार्ज ज्यादा है तो रेट क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। क्या ये बात समझ में, क्यों रेट ज्यादा हो जाएगा? पार्शियल पॉजिटिव बड़ा बड़ा है तो निगेटिव इस पे अट्रैक्ट होगा कि नहीं होगा? क्या ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है?
Yes sir.
ठीक है, अब ये वाला केस हुआ तो इसमें कैसे होगा, ये जब गया तो ये सी हुआ ओ पे नेगेटिव, क्यों? क्योंकि जब ये अटैक करेगा तो इलेक्ट्रॉन कौन रखेगा, ऑक्सीजन, कार्बन चार से ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकता। ये हुआ सी एन और ये बन गया। This is your nucleophilic addition reaction in carbonyl groups. क्या कोई डाउट है इसमें? ऑलवेज this happens, always, कुछ भी इसमें नया नहीं है, पूरा अल्डिहाइड कीटोन चैप्टर इसी बात पे बेस्ड है। किसी को न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में डाउट है? नेक्स्ट जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is addition of water to alkenes. तीन केस है इसमें, तो एक साथ सारे के सारे केस कवर हो जाते हैं। और ये अल्कोहल का प्रिपरेशन हो गया फ्रॉम अल्कीन्स, है ना। ये सब कुछ आपको दिखाई देगा पूरा का पूरा जब हम एनसीईआरटी चालू करेंगे नेक्स्ट क्लास से। अगर आप इसमें देखो addition of water to alkenes में देखा जाए तो what you have is, ये आपके पास अल्कीन है, मान लो एक, ये आपके पास एक अल्कीन है सी डबल बॉन्ड सी, इसको मैंने बीच में रख दिया। मेरे पास इसमें तीन तरीके हो सकते हैं वाटर के एडिशन के। फर्स्ट इसको हम बोलते हैं एसिडिक एडिशन ऑफ वाटर, ठीक है, एसिडिक एडिशन ऑफ वाटर। इसका जो रिएजेंट होता है वो होता है एच प्लस एच टू, ऐसे लिखा होता है। इसका जो तरीका होता है वो होता है मार्कोनिकॉफ एडिशन, मार्कोवनिकॉफ addition via carbocation formation, via carbocation formation. ठीक है, ये चीज समझना। ये क्लियर है कि नहीं क्लियर है? पहला वाला चीज समझ में आ रहा है सबको मैं क्या बोल रहा हूँ? ये पहला वाला जो है ये फर्स्ट स्टाइल है इसको वाटर को ऐड कराने का, depending upon your use case कि आप क्या चाहते हो। सबसे पहले H plus आएगा, H plus attack करेगा, carbocation इधर बनेगा, ये रहा। आपको पता अगले स्टेप में क्या होगा, rearrangement होगा, rearrangement होगा, पॉजिटिव इधर, ये सी पे इधर, ये सी, एंड वाटर अपने लोन पेयर लेके इस पे अटैक करेगा और जुड़ जाएगा। जब वाटर अपने अटैक करके लोन पेयर इस पे जुड़ेगा तो क्या बनेगा, जगह की कमी हो रही हो, आ, जगह की कमी हो रही है। चलो इसको मैं ऐसे करके लिख रहा हूँ, एक बार देखना सारे लोग, रुको, चलो टाइप वन, सारे लोग ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? Acidic addition of water, acidic addition of water, H plus reagent, H plus H two. क्या ये वाली बात क्लियर है? H plus H two वाली बात, एसिडिक एडिशन ऑफ वाटर, इसमें की पॉइंट क्या है आपका? आप मार्कोनिकॉफ की तरह बात करोगे, Markovnikov addition via carbocation formation, ये आपका carbocation फॉर्मेशन हो जाता है। और अगर carbocation फॉर्मेशन है तो rearrangement क्या है? Rearrangement is possible, rearrangement is possible. क्या ये बात समझ में आई है ना? Rearrangement पॉसिबल है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट आपके पास सी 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 सी, मैं ये वाला क्वेश्चन करके दिखा रहा हूँ आपको। ये कार्बन, ये डबल बॉन्ड, ये H plus H two O डाला मैंने, H plus गया, ये आपके पास बना कार्बन, ये ये आपका नेक्स्ट हुआ, ठीक है, ये जैसे नेक्स्ट हुआ, ये आपने क्या किया, वाटर इसमें आया, वाटर अपने लोन पेयर लेके इस पर अटैक किया, जैसे ही वाटर लोन पेयर लेके अटैक करेगा ये बनेगा O H H C C C, oxygen पे पॉजिटिव, H plus remove होगा एंड आपके पास ये बनेगा। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं है? क्या सबको दिखाई दिया? फर्स्ट टाइप वन दिखाई दिया कि नहीं दिखाई दिया?
यस।
पक्का? हम्म टाइप वन क्लियर है?
Yes sir.
Yes.
बाकी सारे लोग?
यस।
सिमरन, नम्रता, बच्चे क्लियर है?
Yes sir.
चलो जी, टाइप टू, टाइप टू इसको बोलते हैं hydroboration, hydroboration oxidation, hydroboration oxidation, इसको शॉर्ट में एच बी ओ भी बोलते हैं। यहां पर आपके पास क्या होगा, anti Markovnikov addition without rearrangement, यहां कोई rearrangement नहीं होता, ठीक है। Addition of OH from less hindered site. देखना सारे लोग, सेम मैं कार्बन कंपाउंड लेके चल रहा हूं। यहाँ पे जो यूज होता है रिएजेंट होता है बी टू एच सिक्स या बी एच थ्री, आपके पास H two O two N A B H four ऐसे करके यूज हो सकता है। Let's say H two O two लेके चलते हैं। देखिए आपके पास इस तरीके से चल रहा है पूरा का पूरा, आपको दिख जाएगा बोरॉन के साथ क्या है। जैसे ही आप देखोगे ये आया, ये कार्बन, ये O H, anti Markovnikov. Markovnikov में क्या था कि नेगेटिव पोर्शन अंदर था, एंटी मार्कोवनिकॉफ में ये वाला पोर्शन बाहर है। मैं आपको हेलो अल्केन्स में ये रिएक्शन दिखा देता हूँ। अल्कोहल फिनॉल में मुझे क्यों लग रहा है ये इसी चैप्टर में दी हुई है ना,
सर हाइड्रोबोरेशन तो अगले चैप्टर का पार्ट है।
अगले अल्कोहल का ही है ना।
हाँ।
ये देखो, ये देखो, ये रहा, यहाँ पर आपको रिएजेंट भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, बाय दिख रहा होगा आपको, डाइबोरेन रिएक्ट्स विद अल्कीन, जो ट्राई ट्राइबोरेन एडिशन बनता है। ट्राइबोरेन का इसका मैकेनिज्म दिया मैं आपको, ये मैकेनिज्म भी चलो समझा दे रहा हूँ। This is oxidized to alcohol by hydrogen peroxide in the presence of aqueous sodium hydroxide. देखना सारे लोग, मैं आपको इसका एग्जैक्ट मैकेनिज्म भी बता दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है।
ऐसे इसकी जरूरत नहीं है बट दिया हुआ है तो हम लोग कर ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आपके ओ एच माइनस भी होगा। जैसे ही आप बोरॉन के साथ देखोगे तो बोरॉन की एक खास बात है, बोरॉन के पास एक वेकेंट ऑर्बिटल होता है, याद है आप लोगों को? बोरॉन के पास सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, बोरॉन के पास वेकेंट ऑर्बिटल होता है, ये याद है कि नहीं याद है किसी को? तो बोरॉन अपने वेकेंट ऑर्बिटल में क्या करता है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है तो ये बनता है कुछ इस तरीके से बी एच थ्री पे नेगेटिव, और ये जो एच है ये तुरंत उधर ट्रांसफर होगा। पहले ये बात बताओ, क्या ये समझ में आया कि नहीं आया? बी एच थ्री जैसे ही बोरॉन जाके ऐड हुआ, बोरॉन के पास नेगेटिव है, उसने एच अपना ट्रांसफर कर दिया, इस तरीके से कुछ ऐड हुआ ये। अब ये ना, ये रुकेगा नहीं, ये लगातार चलता रहेगा, तब तक चलता रहेगा जब तक बोरॉन के पास जितने भी हाइड्रोजन है वो सारे खत्म नहीं हो जाते। अब जब ये बनेगा ट्राई बोरॉन, मतलब यही चीज तीन बार रिपीट होगा। क्या रिपीट वाली बात समझ में हाँ या ना, यहाँ तक बताओ सारे लोग, क्या किसी को डाउट है? रिपीट वाली बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? बोरॉन के पास लोन पेयर है, वो वेकेंट ऑर्बिटल है, वापस से यही चीज हो। हाँ या ना बेटा बता दो, बस थोड़ी देर की बात और है, जल्दी बताओ।
नहीं सर, समझ नहीं आया।
नहीं आया तो आ जाओ, कोई बात नहीं। ये वाली चीज क्लियर की नहीं क्लियर है? पहला वाला पार्ट क्लियर है? ये भी नहीं है,
ये क्लियर है।
ये क्लियर है, ओके। किसी और को डाउट हो इसमें यहाँ तक भाई पूछ सकते हो आप लोग। सिमरन, नम्रता, अनिका, आप
सर यही नहीं समझ आया जो लाइक अभी मैकेनिज्म समझा रही हूँ।
चलो ये वाले यहाँ तक शुरू करते हैं। आओ देखो आपके पास क्या हुआ है, ये जो कार्बन है, ये जो आपके पास डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड पे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। बोरॉन के पास क्या होता है, वेकेंट ऑर्बिटल होता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो ये जो वेकेंट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। क्या यहाँ तक सारे लोग रेडी हैं? क्या सबको समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है, ये सबको समझ में आ गया ना ये वाली बात तो, कि ये कैसे हो रहा है। अब देखो क्या होगा, जैसे ही इस पे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, आप खुद सोचो कि कैसा कैसा चार्ज आना चाहिए सबके ऊपर। ये वाला इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो यहाँ से तो इलेक्ट्रॉन खींच के तो ऐसा पॉजिटिव आना चाहिए, और इसने इलेक्ट्रॉन ऐसे अपने ऊपर एक्सेप्ट कर लिया तो ये बी एच थ्री पे नेगेटिव आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए?
Yes sir.
ठीक है, यहाँ तक क्लियर है कि नहीं क्लियर है? एक बार एक एक स्टेप करके जा रहा हूँ, आप बताते रहना साथ साथ, है ना। ये एच पे नेगेटिव है तो यहाँ बी पे नेगेटिव, तो बी एच थ्री नेगेटिव क्या करता है, this is, ये हाइड्रोजन डोनेट कर देगा कि इसको जरूरत नहीं है, एच के साथ तीन बॉन्ड, इसके साथ एक बॉन्ड, चार बॉन्ड हो चुके हैं, नेगेटिव है, ये हाइड्राइड शिफ्ट करा देता है, आप ऐसे समझ सकते हो। ये जो हाइड्राइड शिफ्ट होगा तो इस पे क्या आ जाएगा, carbon C B H two. क्या ये वाली बात समझ में आई कि नहीं आई अभी सारे लोग? Yes Ishika and Anika, clear है?
Yes sir.
पक्का?
नहीं सर।
वापस से बता सकता हूँ।
यस।
क्या अनिका नहीं है? फिर से बताओ।
नहीं नहीं। हाँ।
आ जाओ। पहले ये वाली बात यहाँ तक समझ में आई कि एक्सेप्ट करेगा?
वो नेगेटिव तक समझ आ गया कि बी एच थ्री पे नेगेटिव है।
अच्छा बी एच थ्री पे नेगेटिव है और ये वाले चीज पे पॉजिटिव है, ये समझ में आया?
हाँ।
अब आप ये बताओ, जो बी एच थ्री पे नेगेटिव है तो बोरॉन के पास चार बॉन्ड हो गए ना?
हाँ। ओ अच्छा ठीक।
बोरॉन का खास टेंडेंसी है वो हाइड्रोजन नेगेटिव जो एच माइनस है हाइड्राइड डोनर होता है। इसका एक अच्छा एग्जांपल बताऊँ, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, NaBH4, आपने ये सब सुने ना रिड्यूसिंग एजेंट?
हम्म हम्म। हाँ।
उसमें क्या होता था, BH4 negative ही तो होता था। BH4 negative में क्या रिलीज होता है, H negative होता है। बोरॉन के नीचे कौन आता है, एल्यूमिनियम आता है कि नहीं आता है? Aluminium Al H four negative, ये क्या करता है, ये H negative donate करते हैं। आया समझ में? इनका टेंडेंसी H minus donate करने का।
हाँ।
क्या अभी कोई दिक्कत है H minus donate वाली बात तक?
नहीं नहीं।
अब देखना ये जो H minus donate वाली बात है, तो H minus यहाँ से हटेगा ना, H minus किधर जाएगा, जिधर पॉजिटिव चार्ज होगा उधर जाएगा ना।
हाँ।
अभी समझ में आया?
Yes sir.
Clear पक्का से? अब देखना ये प्रोसेस जो है ये रिपीट होगा। मैं ये कह रहा हूँ कि ये प्रोसेस रिपीट होता रहेगा। कब तक रिपीट होगा? क्योंकि अभी भी इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल है, अभी भी हाइड्रोजन डोनेट कर सकता है। तो वापस से ये एक और अल्कीन के साथ ये काम करेगा। तो अगर ये एक और अल्कीन के साथ ये काम करेगा तो आपको कुछ ऐसे दिखाए, carbon hold twice B H हो जाएगा। एक हाइड्रोजन, आप देखो ना क्या मैं, क्या मैं किसके पास इलेक्ट्रॉन क्लाउड नहीं है?
सर पर इलेक्ट्रॉन क्लाउड तो नहीं है। सर कहीं पे भी अब उसे डोनेट करने के लिए।
बिल्कुल है। आप ये क्यों भूल जाते हो कि हमारे पास तो अभी और भी ऐसे अल्कीन्स है बच्चे। इस अल्कीन के पास, एक और अल्कीन के पास इलेक्ट्रॉन क्लाउड नहीं होगा? दिखाई दिया मैं क्या कह रहा हूँ?
Yes sir.
आया समझ में? ये इसको देगा, फिर वापस से वही स्टेप रिपीट होगा, तो ये ये यही बनेगा कि नहीं बनेगा? ऐसा तीन बार होगा और वापस से बनेगा। अब बताओ क्या कोई डाउट है इसमें? सारे लोग देख लो, क्या किसी को जरा सा भी डाउट है?
नहीं सर।
ठीक है, अब आपके पास क्या होगा, जो OH माइनस आप बेस से लोगे वो OH माइनस अटैक करेंगे और बोरॉन को हटाते रहेंगे। कैसे हटाते रहेंगे, मैं आपको इस वाले एग्जांपल में दिखा देता हूँ। ये जो OH माइनस ये आएगा और ये इधर अटैक करेगा, जैसे ही अटैक करेगा तो बोरॉन वाला पार्ट हट जाएगा। तो जैसे ही बोरॉन वाला पार्ट हटेगा तो ये आपके पास कुछ anti Markovnikov of addition of water. क्या ये बात समझ में आया कि नहीं आया? आप बताओ। जितने भी है तो तीन बार निकलेगा ये वही चीज, जहाँ से बोरॉन चिपका वो उस बोरॉन को वहीं से हटाया जाएगा। क्या ये बात समझ में आई?
ये वाला स्टेप फिर से बताऊँ, ये वाला स्टेप ओ एच माइनस इधर अटैक करेगा, बी एच टू इधर से निकलेगा। क्या ये वाली बात क्लियर है? जिधर बोरॉन हटता है वहीं पे ओ एच माइनस अटैक करता है, तभी आपके पास ओ एच आके लगता है। क्लियर बच्चे, हाँ या ना बता दो।
Yes sir.
ठीक है, आप लोग इस तरीके से तो पहले भी नहीं पूछते होगे यार, जब तक पहले वाला सब क्लियर ना, आप लोग आप लोग शर्माते हो क्या अभी भी पूछने से?
नहीं सर।
हाँ तो बेटा तो बिल्कुल सोचा मत करो, ठीक है। अनिका आपको भी बोल रहा हूं मैं, ओके।
Yes sir.
अभी क्लियर है नहीं क्लियर है? यस, कोई नम्रता, सिमरन बच्चे क्लियर?
Yes sir.
ये हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन है। एक लास्ट और सुन लो, फिर मैं आपको जाने दूंगा। एक लास्ट और करें आगे, एक लास्ट और देख लें।
Yes sir.
Type आ जाओ जी, टाइप थ्री, टाइप थ्री आपके पास टाइप थ्री क्या होगा?
Yes.
ऑक्सीमर्क्यूरेशन, डीमर्क्यूरेशन। देखिए यहां पर हम क्या बोलते हैं, इसमें जो रिएजेंट है ऐसे यूज होता है एच जी टू प्लस या H G two plus O A C and N A B H four ऐसे यूज होगा, ऐसे करके होता है। आपको एच जी दिख जाएगा, उससे काम हो जाता है। देखना आपके पास यहाँ पर क्या होगा, Markovnikov addition, Markovnikov addition of water without rearrangement. Without rearrangement बहुत जरूरी है, विदाउट rearrangement ये इसका मेजर केस है। इस बार आप जब करोगे तो C C C C C C double bond C H G two plus two N A B H four, ऐसे करके सब कुछ लिखा होगा। जैसे आप ये करोगे, वाटर को ऐड कराना है आपने, बस मार्कोनिकॉफ स्टाइल में, खत्म खत्म। हमने सारे रिएक्शन मैकेनिज्म्स कर लिए, किसी को भी डाउट है तो पूछ सकता है। ये वाटर के एडिशन की बात थी, सारे के सारे केस इंपॉर्टेंट थे, देयरफॉर मैंने आपको पढ़ा दिए। अब आपका काम बस इतना ही है कि आपने ये जो 40 क्वेश्चंस मैंने आपको होमवर्क में दिए वो करने, ओके। आपने इसको मैं अभी।